जितेन्द्र खुराना जी जो हैं वो मार्केट को मैनिपुलेट करना जानते हैं और वो मैनिपुलेट करते हैं।
खुराना मैनिपुलेट कर रहा है।
हम्म। जितेन्द्र खुराना जी ऐसे ऐसे स्टेटमेंट देते हैं जिसका बाजार से कोई रेलिवेंस नहीं है।
खुराना ने ज़िंदगी में ना एक्सपोर्ट किया, ना इंपोर्ट किया, ना कभी अपना स्टॉक किया। समय पे धमकियाँ मिली हैं पिछले साल भी चाइना की वजह से।
हम्म। अच्छा।
हाँ जी, ओपन धमकियाँ मिली कि गोली मार देंगे।
चाइना जो है अपना खोया हुआ जो बाजार शेयर है वो वापस ले जाएगा और हिंदुस्तान सिर्फ मुंह ताकता रह जाएगा।
आज आप मोदी जी को या योगी जी को सीट से हटा दें तो उनके पास अपना क्या पड़ा, ये बता दो।
हम्म हम्म हम्म।
श्रीनगर के किसानों को, बेचारों को आज तक किसी ने ये नहीं बताया कि लहसुन जब निकालते हैं तो उसको धूप भी लगवाई जाती है। सर ये वो लोग हैं जिनको दिक्कत है कि अब उनकी चल नहीं पाती।
मुनाफा अगर साथ हो अपने, हम दुनिया को दिखा देंगे, बाजार के अंदर जीत का हम रास्ता बता देंगे। जो जीता वही सिकंदर, बाजार के अंदर या बाजार के बाहर। आज इस पॉडकास्ट में हमारे साथ जो शख्सियत हैं वो लहसुन की सिकंदर हैं और लहसुन पर उनकी जो पकड़ है बड़ी खास पकड़ है। देश के अंदर उनके चाहने वाले बहुत हैं और लहसुन के किसान खास तौर पर उन्हें फॉलो करते हैं। जितेन्द्र खुराना किसी भी पहचान के मोहताज नहीं हैं। खुराना साहब, स्वागत है आपका।
नमस्कार जी।
खुराना साहब, लहसुन मेरी पहली जो टेक होगी वो इसके ऊपर होगी कि लहसुन, यूं तो कहते हैं कि प्याज और लहसुन खाना नहीं चाहिए और आप उस ट्रेड के अंदर।
जी सर, प्याज और लहसुन नहीं खाना चाहिए, इसका ना लॉजिक नहीं दिखता दूर दूर तक, क्योंकि ये दोनों चीज़ें जिसको कहा गया है कि ये अमृत जब आया निकला था उसकी जो दो बूंदें गिरी थी उससे प्याज और लहसुन पैदा हुआ था।
हम्म। हम्म। हम्म।
आज भी हम अगर आयुर्वेद में देखें तो हमारे लहसुन लहसुन से इतनी बीमारियों का इलाज है कि कहीं ना आयुर्वेदिक भी ले लें, एलोपैथी में भी ले लें, लहसुन से बहुत इलाज है बीमारियों का।
हम्म। हम्म। हम्म।
अब क्यों बोला गया ये नहीं समझ आती, हर एक का अपना अपना वो होता है, सिस्टम है, लॉजिक्स हैं, तो उसमें कोई यूज़ नहीं जाने का।
हम्म। हम्म।
लेकिन जो लोग बोलते हैं प्याज और लहसुन नहीं खाना चाहिए, वो चिकन कभी खा रहे होते हैं।
जी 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 बिल्कुल <laughs> बिल्कुल ठीक कह रहे हो आप।
जी
आ, क्या लगता है जो हमने भाव शुरुआती समय के अंदर में देखे, साल के शुरुआती दौर के अंदर में, और बाज़ार के अंदर के अंदर हमने ये देखा कि एक तरफा रैली थी और रैली थम नहीं रही थी, लेकिन जैसे ही नई क्रॉप आई वो रैली भी थमी और प्राइजेस को हमने नीचे भी आते हुए देखा।
जी।
अब लहसुन को लेकर के आपको क्या लगता है, price क्या वापस जो नॉर्मल लहसुन के जो स्टैंडर्ड हमने तीन सौ रुपये भाव जाते हुए देखा, क्या वो भाव आप देखते हो?
सर ऐसा है, अगर हम नॉर्मल लहसुन का भाव समझें कि नॉर्मल लहसुन का रेट होना क्या चाहिए, तो वो होता है एक अंदाज़ा है पचास से सौ तक हम इसको नॉर्मल कहते हैं कि इसमें किसान को भी दो रोटी मिल रही होती है, व्यापारी जो धंधा कर रहा है वो भी ज़्यादा रिस्क में नहीं चल रहा होता।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो ऊपर वाले की कृपा रही, इस साल फसल बढ़िया थी, सवा गुनी थी, कई जगह डेढ़ी भी थी कुछ राज्यों में, लेकिन भाव मेंटेन रहा।
हम्म।
सौ अस्सी से लेके डेढ़ सौ का भाव जब से नया चालू हुआ है, जब मार्केट, जब आपने कहा थम गया मार्केट, रेला थम गया, जब मार्केट आई लेवल पे, तो अस्सी से डेढ़ सौ का भाव आज तक मेंटेन है।
अस्सी से डेढ़ सौ रुपये तक का।
हाँ, इसमें कई राज्यों का माल आ गया, एक एक करके फसलें आई।
अच्छा। हम्म।
पहले जैसे एमपी चला, फिर उसके बाद राजस्थान चला, फिर यूपी चला, उसके बाद इधर गुजरात से निकलना चालू हुआ।
हम्म। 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 हम्म।
क्या गुजरात का लहसुन इस तरफ नहीं आता। और उसके बाद यहाँ से अगर हम ये इधर देखें यूपी के बाद पंजाब चला, फिर ये तो हो गए मैदानी इलाकों के माल जिनको हम देसी लहसुन बोलते हैं, इनके रेट यहीं मेंटेन रहे।
हम्म। हम्म।
कुछ वो थी जो इनकी वैरायटियाँ लहसुन की जो दो सौ ढाई सौ बिकी, वो हर साल उनके रेट तेज़ रहते हैं।
हम्म। अच्छा।
रियावन सिल्वर हो गया, ऐसे कई दो तीन वैरायटियाँ उनके रेट टाइट रहते हैं। अब आ जाता है हम पहाड़ी लहसुन पे, जो लगभग देखने में चाइना जैसा माल है, जो कि होता है हिमाचल में, कश, जम्मू कश्मीर में और उत्तराखंड में।
हम्म। हम्म। अच्छा। अच्छा।
ये पहाड़ी लहसुन है, मोटी कली वाला होता है।
हम्म।
अब ये जब चालू हुए तब यहाँ भी घबराहट थी कि क्योंकि इन राज्यों में, इन तीनों राज्यों में फसल सवाई डेढ़ी थी, तो वहाँ अस्सी नब्बे से चालू हुआ, वहाँ भी वही डेढ़ सौ पे पोजीशन दो सौ तक चली गई।
हम्म। हम्म। अच्छा।
हाँ, कश्मीर का माल आज तक पिछले साल तक से पहले तीस, पैंतीस, चालीस से पहले कभी भी कश्मीर वासियों ने लहसुन का भाव नहीं देखा।
हम्म।
पिछले साल से इन्होंने कुछ इंटरव्यूज़ मेरे देखे तो मौके पे जब फसल निकली थी तब पैंतीस चालीस का भाव था।
हम्म।
जो मेरे कश्मीर के भाई सुन रहे होंगे उनको पता होगा कि पैंतीस चालीस का भाव था जी। जब मैंने उनको कहा था ये भाव नहीं बेचना हमने, तो घूम के मार्केट नब्बे सौ पे गई।
हम्म। हम्म।
तो उनकी आंखें खुली कि हमारे लहसुन इस भाव भी बिक सकते हैं।
हम्म।
उनको हमेशा ये होता था कि ये एक महीने की फसल है, एक महीने की फसल करके उनसे माल उठा लिया जाता था और वो सब व्यापारी लोग अपना कमाई करके बेचते थे।
हम्म।
पिछले साल उनको समझ आया कि उनका लहसुन दिसंबर जनवरी तक बिक सकता है।
हम्म।
तो इस साल वो शुरू से ही अलर्ट थे, तो शुरू से ही लहसुन का कश्मीर का भाव चला अस्सी नब्बे से लेके आज की तारीख में एक सौ तीस चालीस है।
अच्छा।
मैं खास कश्मीर के लहसुन की बात क्यों कर रहा हूँ, ये एक एरिया ऐसा था जिसको आ, कोई महत्व नहीं दे रहा था, उसके किसान बिल्कुल कटे हुए थे, उनको अपनी मुख्य धारा में जोड़ना एक बहुत बड़ी चुनौती थी।
हम्म। हम्म। हम्म।
खासकर एक मेरे ऐसा जो एक बिना जान पहचान के एक ऐसे छोटा सा आड़ती जिसकी कोई लेवल नहीं है, तो उस आदमी ने एक बीड़ा उठाया कि जिनको लोग एक गैर समझ रहे हैं या वो अपने आप को गैर समझ रहे हैं, हम लोगों ने कभी गैर नहीं समझा, लेकिन वो अपने आप को एक कटाव महसूस करते थे हमारे बाकी हिस्से से।
हम्म। हम्म। कश्मीर के आप किसानों की बात कर रहे हैं।
कश्मीर के लिए बोल रहा हूँ।
हम्म। वो अपने आप को आज भी कई कश्मीरी ही कहते हैं, वो कहते हैं हिंदुस्तान अलग है।
नहीं जी नहीं, अब
वो जब वहाँ पर चले जाओ ना तो वो ये पूछ कहते हैं कि जी अच्छा आप हिंदुस्तान से आए हो क्या?
हाँ भाई, तो उनको इस दो साल में इस मुख्य धारा में जोड़ने की बहुत बड़ी कोशिश की और मैं उसमें बहुत कामयाब भी हुआ।
हम्म। अच्छा।
आज ऊपर वाले की इतनी कृपा है कि कश्मीर का किसान, मैं किसान की बोल रहा हूँ, व्यापारियों को तो मैं सालों से जानता हूँ, श्रीनगर में दो तीन आड़ती हैं जो मेरे को तीस साल से जानते हैं।
जी। हम्म। अच्छा।
मैं किसान की बोल रहा हूँ क्योंकि किसान एक वो शख्सियत होती है जो कहीं दूर दूर जाके आपको ढूंढने में मिलेगा।
हम्म।
ये हमारे सोच है हम शहरी लोगों की कि किसान की कोई वैल्यू नहीं है, ईमानदारी जो है।
हम्म। नहीं, अन्नदाता जी उसकी बिल्कुल वैल्यू है।
सर हम बोलते हैं अन्नदाता नाम दे दिया, लेकिन इज्जत कम समझते हैं उनकी।
हाँ।
लेकिन ये वो लोग हैं सर वाकई में ही जिनको अन्नदाता का जो मिला हुआ है ना, हम टैग कह लें या उनको भगवान ने उनको कृपा करी है, हकीकत में है।
हम्म।
अब उनको इस मुख्य धारा में जोड़ना और बैठे हुए दिल्ली में, वो बहुत बड़ा एक टास्क था जिसको मैं गर्व से कहता हूँ मैंने निभाया।
हम्म। हम्म। हम्म।
अब आज की तारीख में
उस उनके लिए आपने क्या किया?
सर मेरे इंटरव्यूज़ उन्होंने जब से देखने चालू किए, वो बिना इंटरव्यू देखे अब लहसुन नहीं बेचते।
हम्म। अच्छा।
मेरे को कितना व्यापारी बोलता है जो गुजरात वाले हैं, जो जाते थे साउथ वाले, क्या यार तू हम जहाँ जाए कि भाई जितेंद्र खुराना का ग्यारह बजे वीडियो देखेंगे, उसके बाद बताएंगे रेट क्या है।
हम्म।
तो एक बहुत बड़ी उपलब्धि है सर कि अगर मैं यहाँ से बैठ के किसी दूर बैठे किसान का भला कर रहा हूँ तो मैं समझता हूँ भगवान ने
हम्म हम्म। हम्म। बिल्कुल ठीक बात है।
ये मेरे पे कृपा रखी।
बिल्कुल ठीक है।
अगर मेरे से, मेरे अंदाज़ों से किसी किसान का अगर भला हो गया, एक का भी, तो सर मैंने अपनी ज़िंदगी जी ली।
हम्म। जी ली बिल्कुल ठीक बात है।
सबसे बड़ी बात, लालच नहीं है।
हम्म।
मैंने कभी किसी को नहीं कहा कि आप वहाँ नहीं बेचो, आप दिल्ली आइए।
हम्म।
मैंने रेट्स बताए हमेशा।
हम्म।
मेरे जितने इंटरव्यूज़ देख लीजिए, अब तो पहला इंटरव्यू आपने लिया था, मेरे को बहुत अच्छे से याद है, आज से पाँच छः साल हो गए इस बात को।
जी। जी जी।
पहला इंटरव्यू मैंने मार्केट टाइम पे दिया था, तो यहाँ से मैं आगे होना चालू हुआ।
जी।
आज कृपा है तकरीबन तकरीबन डेढ़ एक हज़ार इंटरव्यू मेरा हो चुका है।
हो चुके हैं। बहुत बढ़िया जी, बहुत बढ़िया। ये तो बहुत बड़ी उपलब्धि है।
जी।
वो कहते हैं ना, जहाँ दुनिया तुमसे मुंह फेर लेगी, फिक्र मत करना, वहाँ तुम्हारा साथ खुराना जी देंगे।
अरे नहीं नहीं, भगवान जी नहीं, ये ऐसी बात नहीं करिए सर, नहीं नहीं ऐसा नहीं है
हैं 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 तो तो ये ये चीज़ है। बाकी आपके विचार बढ़िया हैं कि किसान के बारे में आपने सोचा है और किसान के लिए आप काम भी कर रहे हैं। और देखिए, किसान को एक इन्फॉर्मेशन और एक गाइडलाइंस की बड़ी ज़रूरत रहती है।
सर। मेरा हमेशा एक ही बात कहना है, किसान को कोई सब्सिडी नहीं चाहिए।
हम्म।
मैं किसानों से बहुत जुड़ा हूँ और एक राज्य के नहीं कई राज्यों के, उनको सब्सिडी नहीं चाहिए, उनको आपकी कोई फ्री की बिजली नहीं चाहिए, उनको time to time guide guidelines मिलती जाए, वो मेहनत करने को तैयार है। उनको अगर समय समय पे हम बता दें आप ऐसे नहीं ऐसे करें और अब भाव ये नहीं ये होगा, तो सर वो तो राजा है, उनको ज़रूरत ही नहीं है।
हम्म। हम्म।
आज एक किसान को अगर उसकी फसल से दो गुना ज़्यादा भाव मिल गया, आप उसको कहो मैं बिजली फ्री दूंगा, वो हंसेगा, कहेगा मेरे को चाहिए ही नहीं।
हम्म। हम्म।
क्योंकि ये वो लोग हैं जिनको हराम का नहीं खाना, मेहनत करते हैं।
हम्म। हम्म, ठीक है।
हम इतनी, आज दिल्ली में 45 46 का टेम्परेचर होगा, मैं आपसे आज़ादपुर मंडी से यहाँ तक मिलने में आया तो धुएं निकल गए गाड़ी में बैठते ही, ठीक है, फुल गर्मी है।
टेम्परेचर है बिल्कुल जी। हम्म। बिल्कुल। जी।
इस गर्मी में भी वो बंदा अपने खेत को देख रहा है,
बिल्कुल।
तो सर मैं तो हमेशा कहीं शादियों शादियों में जाऊँ, पार्टियों में जाऊँ, हमेशा एक बात बोलता हूँ, भाई साहब अन्न का अनादर ना कर लेना यार, क्योंकि अन्न आप खरीद सकते हैं, लेकिन जो पैदा करने वाला है ना उसकी एक बार शक्ल देख लेना।
हम्म। हम्म।
तो अन्न का अनादर जिस दिन आपने उसकी शक्ल वहाँ जाके देखी, एक तो होता है टीवी में देखना, एक सर जब आप खेत में जाके एक किसान को इस गर्मी में या उस सर्दी में जिस समय हम अपने हीटर्स चला के बैठे होते हैं, एक बार चलो तो सही, चल के देखते हैं।
हम्म। <laughs> इससे मुझे आ, कुछ लाइनें, कुछ पंक्तियां याद आ गई। रूह के सदके करने हैं मुझे, रूह के सदके करने हैं मुझे, जिस्म का क्या है, मेरा भी मिट्टी तेरा भी मिट्टी हैं।
बिल्कुल
तो इसी उसके साथ में आप लगे हैं और निश्चित तौर के ऊपर पे क्या लगता है आपको, जो किसानों को तीस हजार रुपये की एक आस थी, वो आस पूरी होगी?
बिल्कुल सर। सर अप्रैल चालू हुआ था और लोग एकदम हवा में आ गए थे, आपको भी याद है, आप भी पूरा मार्केट को फॉलो करके चल रहे हैं।
जी। जी।
तब लोग 500 हो जाएगा, 600 हो जाएगा ये बोल रहे थे।
जी। जी।
तब मैंने एक इंटरव्यू में बोला था कि लहसुन जैसे 200, सवा दो सौ, ढाई सौ पे आएगा तो अपने उस शत्रु को नहीं भूल जाना जो विदेश में बैठा हुआ है, जो पूरा निगाह में आपको देख के चल रहा है कि ये दो सौ, ढाई सौ करे और मैं घुसूँ, है ना जी।
हम्म। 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 हम्म।
तो उस समय भी लोगों को मेरी बात हजम नहीं हुई थी कि यार हम तेजी में जा रहे हैं, ये मध्य में दिखा रहा है, तो वो चीज़ सामने आ गई।
हम्म। हम्म। हम्म।
आज अभी मैं तीन दिन के लिए दिल्ली में नहीं था, तीन दिन के अंदर एक रूमर उड़ी कि विदेशी माल इंडिया में एंटर कर चुका,
हम्म। हम्म। विदेशी माल, विदेशी माल कहाँ से?
चाइना, जबकि चाइना बैन है, और दो नंबर से इंडिया में आ चुका।
अच्छा। अच्छा।
और फिर आई कि एक गाड़ी दिल्ली में भी आई।
हम्म।
अब इंडिया में पिछले साल भी दो नंबर से आया था ये माल,
हम्म।
पकड़ा भी गया, और जो लोग विदेशी दूसरे देश का दिखा के और वो मिक्स करके ला रहे थे उन पर दिक्कत भी आई, पकड़ धकड़ हुई।
हम्म। हम्म।
तो आप ये समझ लें, अभी भी जो लोग विदेशी माल मंगवाने के फिराक में बैठे हैं दो नंबर से, पहले तो मैं उनको बता रहा हूँ कि भैया गलती ना करना, दिक्कत आएगी।
हम्म। हम्म। हम्म।
क्यों? किसान भी जागरूक हो गया, व्यापारी भी जागरूक हो गया।
हम्म।
बेचोगे तो मंडियों में लाके, कोई ये तो है नहीं अलग से कहीं बेचोगे।
हम्म। ठीक बात है।
तो जिस भी मंडी में आपका माल जाएगा उस मंडी का व्यापारी और किसान वो पीएमओ को ट्वीट करना जानता है, उसको ट्वीट करना मैंने सिखाया किसानों को।
हम्म। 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 हम्म, ठीक है।
मैं ओपन बोल रहा हूँ, मेरे को पता है मेरे दुश्मन एक दो और पैदा हो जाएंगे, कोई फ़र्क नहीं पड़ता।
हम्म हम्म। ठीक है। हम्म हम्म।
तो संभल के लाना।
हम्म।
अब ये है कि हमारा ये आंकड़ा जाएगा कि नहीं जाएगा।
हम्म।
अगर विदेशी माल रुक जाते हैं
हम्म।
कैसे भी, गवर्नमेंट सख्ती कर देती है, हमारे किसान व्यापारी भाई स्ट्रांग होके खड़े हो जाते हैं कि हमने बेचना ही नहीं, और आता है तो उसकी कंप्लेंट्स करनी है, इलीगल वे में आ रहा है तो, तो सही आंकड़ा जा सकता है, कोई बड़ी बात नहीं है।
हम्म। हम्म। राइट। हम्म। हम्म, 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 हम्म।
अच्छा, दूसरी चीज़, हम विदेशी मालों के खिलाफ नहीं है, इलीगल वे में जो आ रहा है हम उसके खिलाफ है।
हम्म। हम्म।
आप लीगल वे में आइए और करिए कंपटीशन, कोई दिक्कत नहीं है।
हम्म।
आज किसान भी सक्षम है, आपका कंपटीशन करेगा आपके साथ, व्यापारी भी सक्षम है, आपके साथ कंपटीशन करेगा, लेकिन आइए एक नंबर से।
हम्म। हम्म।
इलीगल वे में होता क्या है सर, सौ रुपये का भाव एक बता रहा हूँ, जैसे सौ रुपये का भाव चाइना में और एक सौ बीस आप यहाँ बेच देते हो, तो ये कैलकुलेशन नहीं समझ आई कि दो नंबर से भी ला रहे हो और उसके बाद मैं कहूँ सौ का भी बेच देते हो आप यहाँ पे, वो कैसे बेच रहे हो?
हम्म। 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 कुछ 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 ट्रेडर्स का कहना है कि जी जितेन्द्र खुराना जी ऐसे ऐसे स्टेटमेंट देते हैं जिसका बाजार से कोई रेलिवेंस नहीं है, और जितेन्द्र खुराना जी जो है वो मार्केट को मैनिपुलेट करना जानते हैं और वो मैनिपुलेट करते हैं।
सर पहली बात, मैंने ऐसे क्या स्टेटमेंट दे दिए जिनका बाजार से कोई लेना देना नहीं है। हम अभी पंद्रह मिनट से बैठे हैं, एक स्टेटमेंट बता दीजिए जिसमें मार्केट से रिलेटेड कुछ नहीं है।
हम्म। हम्म।
ये वो लोग हैं जो विदेशी माल मंगवा रहे हैं या वो लोग हैं जिनका उन मालों से धंधा चलता है, उनको दिक्कत है।
हम्म। हम्म। उनको क्या ये भी दिक्कत है कि जितेन्द्र खुराना जी की इतने फॉलोअर्स कैसे बढ़ रहे हैं, किसान इनकी क्यों सुनते हैं?
सर आप भी चालू कर दो, ईमानदारी से कोई भी आदमी बिना लालच के सलाह देना चालू कर दे, फॉलोअर्स आपके क्यों नहीं बढ़ेंगे, आपके भी बढ़ेंगे।
हम्म।
पहली बात। दूसरी चीज़, मेरा कोई खुद का चैनल नहीं है, राणा जी का चैनल है, उनका बेचारों का चैनल ही डीमोनिटाइज हुआ है हमारी वजह से।
हम्म। हम्म। अच्छा।
हाँ जी, वो बंदा डीमोनिटाइज हुआ हुए चैनल पे भी मेहनत कर रहा है, डेली आता है, कोई एक रुपया उसको उस चैनल से इनकम नहीं है, बंदा उसके बाद भी काम कर रहा है।
हम्म। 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 हम्म।
आप या तो उनको इंटरव्यू देता हूँ या आपको, या एक आध इंटरव्यू कोटा वाले हैं मनीष नागर, या इधर एमपी में है शिवराज सिंह, उनको देता हूँ कभी कभी महीने में एक आध बार।
हम्म। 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 हम्म, हम्म।
डेली वाले इंटरव्यू में राणा जी हैं।
हम्म, हम्म।
सर ये वो लोग हैं जिनको दिक्कत है कि अब उनकी चल नहीं पा रही। इस साल छः रूमर उड़ाई गई, छः बार, और छः की छः बार रूमर बेकार हो गई उनकी।
हम्म। हम्म, हम्म। र्यूमर्स क्या थी?
कभी कि मार्केट में विदेशी, अभी जैसे विदेशी माल आ गया, सात आठ गाड़ी मंगवा के आप माहौल क्रिएट कर रहे थे, हाँ, कि इसमें किसान घबरा के बाहर फेंक दे माल, व्यापारी घबरा के बाहर फेंक दे माल, उसके बाद आप राजा है,
मंदी का? अच्छा। हम्म। हम्म।
तो वो मैंने रूमर ख़त्म करवा दी।
हम्म।
मेरा एक स्टेटमेंट था, हाँ मेरे को लोग देखते हैं, मैं बिल्कुल गर्व से कहता हूँ, लोग देखते हैं, सुनते हैं और आंख बंद करके फेथ करते हैं।
हम्म, हम्म। हम्म। हम्म, अमल भी करते हैं उस पर।
मैं कह रहा हूँ अमल करते हैं सर, फेथ करते हैं। क्यों? उनको पता है सामने वाले को अपना लालच नहीं है।
हम्म।
सर मेरे पे एक दाना भी लहसुन अपना नहीं पड़ा मेरे पास, कोई स्टॉक में नहीं है।
हम्म। हम्म।
मैं एक आड़ती हूँ छोटा सा, सौ दो सौ तीन सौ कट्टा रोज बेचता हूँ, डेली आता है माल, जितना बिक जाए ऊपर वाले की कृपा समझते हैं और अपना मौज लेते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म, हम्म, हम्म।
मैंने आज सुबह भी कहा, वो राणा जी ने क्वेश्चन किया कि जी इनको ना वो एक कमेंट आया था कि इसको घमंड हो गया खुराना को।
हम्म।
तो मैंने कहा एक नंगे आदमी को या एक फ़कीर आदमी को किस चीज़ का घमंड, बताइए आप।
हम्म। हम्म।
आज आप मोदी जी को या योगी जी को सीट से हटा दें तो उनके पास अपना क्या पड़ा ये बता दो।
हम्म।
सामने वाले पे ना तो अपना मकान है, वो जेब में पैसे तक तो रख के चलता नहीं, वो यूपीआई कहते रहते हैं पेटीएम से या किसी भी उससे।
हम्म। हम्म।
सर जो फ़कीर होते हैं ना, उनको ना तो घमंड होते हैं ना डरते हैं।
डर नहीं होता। हम्म। हम्म।
आप आओ ना, जो बोल रहे हैं कि ये बंदा मैनिपुलेट करता है, सर मेरे पे धमकियाँ मिली हैं पिछले साल भी चाइना की वजह से।
हम्म। अच्छा।
हाँ जी, ओपन धमकियाँ मिली कि गोली मार देंगे।
हम्म।
ऑफिशियली रिकॉर्ड है स्टेटमेंट्स मेरे।
हम्म।
इस साल भी धमकी मिली है।
हम्म। अच्छा।
हाँ जी, कि ज़्यादा फड़फड़ाओगे गोली मार दी जाएगी।
हम्म। तो ट्रेस भी होते हैं ये लोग कि किसने धमकी दी?
सर ट्रेस क्या है, मेरे को व्हाट्सएप पे मैसेज आया था आज से ढाई महीने पहले, तो मैंने कॉल किया तो स्विच ऑफ था।
हम्म। हम्म। अच्छा।
हमने भी ध्यान नहीं दिया, बाहर में जाओ।
हम्म।
क्यों सर, मैं इन धमकियों से डरता नहीं हूँ।
हम्म।
मेरी मृत्यु जहाँ जिस समय ऊपर वाले ने लिखी है ना तभी होगी।
हम्म।
कहीं हमने केस देखे हैं, बंदे को दस दस गोली लगती है बच जाता है, उसकी मृत्यु नहीं थी तभी बचा।
हम्म। हम्म।
तो लोग बैठे बैठे चले गए, कोरोना में भी उसके बाद भी।
हम्म। राइट।
तो सर मौत वो होनी चाहिए जो दुनिया देखे।
हम्म।
कम से कम आप कुछ ऐसा कर जाओ कि आपके जाने के बाद कुछ लोग, मैं तो नहीं कहता लाखों लोग, लेकिन कुछ लोग रोएंगे
हम्म। हम्म। हम्म।
उस दुख में।
उस दुख में, बिल्कुल।
तो ये उपलब्धि है।
हम्म, हम्म,
तो सर आप भी ये जो लोग मेरे को बोल रहे हैं, मैनिपुलेट करते हैं मार्केट को, सर आप भी ऐसा काम करो, बिना लालच के आ जाओ मैदान में, तो मैं खुद पहला आदमी होऊंगा जो मैं आपका इंटरव्यू लेने आपके पास आऊँगा।
हम्म। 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 अभी चाइना के लहसुन को लेकर के क्या है, क्या वाकई में वो आ रहा है अभी और प्राइसेस?
सर मार्केट में आया है?
क्योंकि नई क्रॉप आई है अभी तो लहसुन की, नई क्रॉप पहुंच रही है, अभी भी किसानों के पास में काफ़ी माल पड़ा हुआ है। तकरीबन तकरीबन तैंतीस लाख मीट्रिक टन के आसपास का प्रोडक्शन है, जबकि चाइना का 230 लाख मीट्रिक टन के आसपास का प्रोडक्शन होता है।
जी।
और ये बड़ी बात है कि पहली दफ़ा भारत ने साठ हज़ार मीट्रिक टन का एक्सपोर्ट क्रॉस किया पिछले लास्ट फाइनेंशियल ईयर के अंदर में। इस साल क्या लगता है आपको कि फिर से साठ हज़ार मीट्रिक टन टच होगा, या अब फिर वापस चाइना जो है अपना खोया हुआ जो बाजार शेयर है वो वापस ले जाएगा और हिंदुस्तान सिर्फ मुंह ताकता रह जाएगा?
सर मैं आपको एक बात बताऊं, आप लहसुन खाते हो?
हम्म, बिल्कुल।
खाते हो।
हम्म।
चाइना भी टेस्ट किया होगा कभी ना कभी आपने।
तो ये अब कभी गौर नहीं किया अब, अब क्योंकि अब पता चलने लगा कि अच्छा ये चाइनीज़ भी लहसुन है तो उसका टेस्ट कैसा है और इंडियन टेस्ट।
जो मोटी कली वाला लहसुन आता था आज से चार पाँच साल पहले, तो चाहे लगभग हमारे हिमाचल जैसा दिखता है, लेकिन फ़र्क है, वो एकदम वाइट होता है।
हाँ। हम्म। हम्म। अच्छा, ठीक है।
चाइनीज़ लहसुन एकदम प्योर वाइट होगा, हल्का सा रेडिशपन होता है और टेस्ट में फ़र्क होता है।
इसमें थोड़ा सा रेडिशपन होता है हमारा। अच्छा। हम्म।
हमारे हिंदुस्तानी लहसुन में तीखापन है, उसमें एकदम फोकापन है।
हम्म। अच्छा,
तो सर जो जिसने भी इंडियन गार्लिक खा लिया,
तो फिर चाइनीज लहसुन विदेशी बाजार में क्यों ज़्यादा डिमांड आती है उसकी?
मैं बताता हूँ दो वजह सर।
हाँ।
एक तो सप्लाई बहुत बढ़िया उनकी, एक क्वालिटी मेंटेन करते हैं, किसानों को इतनी सुविधा मिली हुई है, उनको हर चीज़ की सुविधा है, तो वो क्वालिटी मेंटेन करके वो एक्सपोर्टर्स को दे देते हैं।
अच्छा। हाँ। हम्म।
आज यहाँ पे सुविधा मिल जाए तो सर मैं गारंटी देता हूँ, एक रेट की एक उनको एक सेटिस्फेक्शन हो जाए कि जी हम जितना भी माल निकालते हैं अगर डबल भी हो जाएगा हमारा इससे कम नहीं बिकेगा, और क्वालिटी मेंटेन की उनको वो हो जाए।
हम्म। हम्म। हम्म।
सर आप ये ध्यान रखना, चाइना को बीट करना कोई बहुत बड़ी बात नहीं है।
कैसे बीट करेंगे?
जिस जिस कंट्री में
तैतीस तैतीस लाख टन का तो अपना प्रोडक्शन है, उसका 230 लाख टन का है, 80 परसेंट मार्केट शेयर है उसका।
सर सुनो ना, मैं वही तो कह रहा हूँ,
पूरे वर्ल्ड के अंदर जो लहसुन का ओवरऑल जो प्रोडक्शन है, जो कंजम्पशन है, उसमें 80 परसेंट का मार्केट शेयर है ये।
कितनी कंट्रीज ने इस पे ऑब्जेक्शन उठाया है चाइनीज़ गार्लिक पे।
हम्म।
पिछली बार भी आपकी मेरी बात हो रही थी कि कितनी कंट्रीज ने ऑब्जेक्शन उठाया कि हमारे को ये नहीं लेना।
बिल्कुल बिल्कुल। यूएस की संसद के अंदर मुद्दा उठा है, बिल्कुल जी।
संसद में हुआ। अब प्रॉब्लम क्या है, उसका सब्सटीट्यूट नहीं मिलता, तो उस चीज़ को ठंडे बस्ते में डाल दिया जाता।
हम्म। हम्म। तो सब्सटीट्यूट वो अमेरिका ये देखे कि भाई हिंदुस्तान के अंदर भी गार्लिक होता तो यहाँ से डिमांड क्यों नहीं उसकी जनरेट होती?
बिल्कुल है, बिल्कुल है सर। और मैं चैलेंज देता हूँ, हमारा लहसुन उनके लहसुन से कई गुना ज़्यादा पावरफुल है, टेस्ट वाइज बहुत बड़ा है।
हम्म। हम्म। हम्म।
प्लस इसके साथ आपने जो बोला कि लहसुन बाहर हमारा कम ज़्यादा है। सर डिहाइड्रेटेड गार्लिक फ्लेक्स, जो ये बहुत बड़ी इंडस्ट्री है इंडिया की, और फुल कम्पीट करती है चाइना को।
हम्म। हम्म।
इस साल हमारा गार्लिक फ्लेक्स और गार्लिक पाउडर कितनी स्पीड से जा रहा है, फुल डिमांड है markets में।
हम्म। हम्म। हम्म।
आप कहाँ जा रहे हो आप बताएं ना, विदेशों में तो जा रहा है, डिमांड है तभी तो जा रहा है।
हम्म। हम्म। हम्म।
जहाँ उनका सात किलो प्रोडक्ट या पाँच किलो प्रोडक्ट लगता है, हमारा वहाँ एक किलो प्रोडक्ट लगता है।
हम्म।
तो जिस कंट्री में हमारा इंडियन गार्लिक गया है रॉ, मैं फ्लेक्स को छोड़ दूँ, आम लोग इतना नहीं समझ पाएंगे गार्लिक फ्लेक्स क्या चीज़ है, फिर भी मैं बताता हूँ। गार्लिक फ्लेक्स और गार्लिक पाउडर या अनियन फ्लेक्स और अनियन पाउडर, ये वो चीज़ें हैं जो हम नमकीनें खाते हैं, उनमें खाते हैं। आप उनके पीछे पैकेट्स में देखें, इंग्रेडिएंट्स में लिखा होता है,
मसाले के तौर के ऊपर पे वो यूज़ कर लिया जाता है।
हाँ, वो गार्लिक पाउडर, गार्लिक फ्लेक्स, वो उन चीज़ों को यूज़ होता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो सर जिस जिस कंट्री में भी रॉ गार्लिक गया है वो फुल डिमांड करते हैं इंडियन गार्लिक की।
हम्म।
प्रॉब्लम क्या है, किसानों को अगर हम सुविधाएं दे दें,
किस तरीके की कैसी सुविधाएं?
सर देखो प्रोडक्शन markets हैं, वहाँ पे इतनी सुविधा नहीं है कि जब बारिशें आती हैं तो शेड्स लिमिटेड है, माल सड़ रहा है, बारिश में पानी में भीग रहा है, तो क्या ये सुविधाएं हैं?
हम्म। हम्म।
इतना आप वो लेते हैं, मैं किसी के खिलाफ नहीं बोल रहा, लेकिन अगर कुछ विचार हैं या कुछ सुझाव हैं वो रख रहा हूँ कि भाई हम मार्केट फीस लेते हैं हर मंडी वाले, तो उस मार्केट फीस से ही हम उन वो सुविधाएं तो कम से कम वो कह दें, बना दें कि बारिश होती है, तूफान आता है, शेड्स तो हों, पैकिंग यूनिट्स चाहिए हर प्रोडक्शन मंडी में, markets में, भले वो गार्लिक हो, अनियन हो, फ्रूट्स हो, पैकिंग यूनिट्स चाहिए, वो चाहिए markets के एकदम साथ, प्रोडक्शन markets के एकदम साथ चाहिए पैकिंग यूनिट्स।
हम्म। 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 हम्म।
पैकिंग यूनिट्स होंगे तो कम से कम समझ आता है कि इंपोर्टर भी दिल रखता है कि चल यार यहाँ से लेके पैकिंग यूनिट यहीं पे है, माल हम उसको पैक करवा लेंगे।
हम्म। ठीक है।
अब आप बताएं, आपको प्याज का ऑर्डर आता है, प्याज जो सबसे ज़्यादा एक्सपोर्ट होता है हिंदुस्तान से, हम उसी पे आ जाते हैं।
हम्म।
प्याज का ऑर्डर आ जाता है जी कि जी हमारे को 10 किलो की पैकिंग में हमारे को 100 टन चाहिए।
हम्म।
जो उस फील्ड में ऑलरेडी है उसके लिए नॉर्मल सी बात है, लेकिन एक नए इंपोर्टर को घुसने में 10 बार सोचना पड़ता है कि मैं क्या करूँगा, कहाँ से लूँगा, कैसे करूँगा।
हम्म।
ये चीज़ें अगर हमारी कुछ सॉल्व हो जाए,
तो इसके लिए तो तो बहुत सारे चैनल्स खुल गए हैं, एक्सपोर्ट्स और एक्सपोर्ट करने के लिए काफ़ी ऐसे इंस्टीट्यूट्स आ गए हैं या ऐसे बंदे आ गए हैं जो आपको फैसिलिटेट करते हैं।
सर आ गए हैं, वो सलाह दे देते हैं।
हाँ। हाँ।
सर मैं ये कह रहा हूँ कि पैकिंग यूनिट्स साथ में होने चाहिए हर प्रोडक्शन मार्केट के, जिसमें अगर कोई, मैं कह इंपोर्टरों को छोड़ो, किसान, अब जैसे हम लहसुन पे आ जाए, रियावन सिल्वर एक क्वालिटी है, बहुत बढ़िया साइज बैठता है, बहुत सुंदर माल है।
हम्म। हम्म।
चैलेंज देता हूँ, विश्व के किसी भी हिस्से में चला जाए उसको कोई मना नहीं कर पाएगा लहसुन।
हम्म। अच्छा अच्छा।
बहुत ही लाजवाब क्वालिटी है।
हम्म।
ऐसे और कई हैं, अमलेटा है, तुलसी है, ऐसे कई बीज हैं। हमारा हिमाचल का माल है, श्रीनगर का माल है।
हम्म।
श्रीनगर के किसानों को, बेचारों को आज तक किसी ने ये नहीं बताया कि लहसुन जब निकालते हैं तो उसको धूप भी लगवाई जाती है, उसको सुखाया भी जाता है, सूखते ही वो वाइट हो जाएगा आपका जब वो मिट्टी उतरेगी।
अच्छा। हम्म।
तो उनको आज तक ये नहीं बताया गया।
हम्म।
ये चीज़ें तो बहुत दूर की बात हो गई, पचास साल सौ साल बाद बात हो, उनको पता चलेगा अगर इसी स्पीड में चले।
हम्म। हम्म। हम्म।
सर
तो बताया क्यों नहीं गया? वो तो काफ़ी उनकी तो जनरेशन्स उगाती चली आ रही होंगी।
हाँ, उन्होंने कभी उससे ज़्यादा बढ़ाया ही नहीं।
हम्म।
क्यों? जब भी पैदा होता था तीस रुपये, पच्चीस रुपये, पैंतीस रुपये, बस।
हम्म।
कुछ वहाँ के लोग या कुछ दूसरे लोग अपने लालच में कि ये मार्केट में फैले ना, उनको गाइड ही नहीं करते थे।
हम्म। अच्छा।
अब फैल गया तो ये वो लोग हैं जो कहते हैं खुराना जी मैनिपुलेट कर रहे हैं।
हम्म।
भैया मैं मैनिपुलेट नहीं कर रहा, मैं जो मेरे को नॉलेज है वो एक एक जगह तक पहुंचा रहा हूँ।
हम्म हम्म।
मेरे को लगता है मार्केट टाइट जाएगी, बताता हूँ टाइट जाएगी। मेरे को लगता है मार्केट डाउन जा रही है, बताऊंगा मार्केट डाउन जा रही है।
अभी क्या लगता है मार्केट टाइट जाएगी या मार्केट डाउन जाएगी?
मार्केट सर अभी कोई दिक्कत नहीं है मार्केट में, बारिशें आ रही हैं, बारिशों में बिक्रियाँ खुल जाएंगी।
हम्म। डाउन जाएगी अभी।
नहीं नहीं, मार्केट प्लस में जाएगी, बिक्रियाँ खुलेंगी, टाइट होगी मार्केट।
अच्छा, प्लस में जाएगी यानी टाइट होगी। हम्म।
उसकी दो तीन वजह है, सिर्फ कहने वैसे नहीं होता सर, कहने वैसे मार्केट मैनिपुलेट नहीं होती, लॉजिक्स है।
हम्म। हाँ ठीक है। हाँ।
तीन वजह है मार्केट टाइट जाने की।
हम्म।
बिक्री बढ़ेगी बारिश के बाद।
हम्म।
इस साल यूपी में और गुजरात में बीज बदला जाएगा,
यूपी में और अ, गुजरात में बीज क्यों बदला जाएगा?
गुजरात में, क्योंकि ये कई सालों से वो बीज लगाते आ रहे थे, उनका माल छोटा छोटा दिन ब दिन खराब होता जा रहा था, बिल्कुल छोटा हो रहा था।
देसी देसी क्वालिटी है। अच्छा।
जब से इनको मैंने पिछले साल से लगाऊं, दो साल से बीज बदलने के लिए, जिस जिसने बदला वो इस साल किसान देख के सर पकड़ के बैठ गया, जिसने बदला उसका तो बिका है एक सौ बीस तीस रुपये किलो, जिसने नहीं बदला उसका बिका पचास साठ रुपये किलो।
हम्म। हम्म। बीज कंपनी आके आपसे <laughs> संपर्क करती है कि नहीं करती है? खुराना साहब हमारा हमारा भी बीज लगवा दो।
सर मेरे को कोई संपर्क नहीं करता, बीज कंपनी कोई नहीं होती इंडिया में, गार्लिक की कोई बीज कंपनी नहीं है सर।
अच्छा। अच्छा।
मैं बताऊं,
तो ये बीज फिर कहाँ से?
ये नॉर्मल है सर, मैं वही तो कह रहा हूँ।
हम्म।
एक होता है आप यो, किसी यो, योग वाले पे गए और उसकी फीस है जी दस हज़ार रुपये, मैं योग सिखाऊंगा शुरू वाला।
हम्म।
आप तो योगा कहते हैं बहुत लंबा, तो मैं तो नहीं आलसी बंदा हूँ कि योगा सिखाएंगे जी दस दिन का सेशन है उसका दस हज़ार, या पाँच दिन का सेशन दस हज़ार, उसके बाद उसका हार्ड योगा उसका सेशन बीस हज़ार का।
जी जी। हम्म। हम्म।
एक तो ये होता है। एक होता है आपके मोहल्ले में ही एक अंकल होते हैं कि भैया प्राणायाम कर लिया करो, सांस अंदर बाहर कर लिया करो, वो हो गया फ्री वाला, उसकी वैल्यू कुछ नहीं है।
हम्म। हम्म। ठीक है। हम्म।
वैल्यू किसकी है? जो आपसे पैसा भी ले रहा है, आपको आराम से वो कर रहा है।
दस हज़ार रुपये ले रहा जो है। ठीक बात।
तो सर लहसुन में कोई बीज कंपनी नहीं है, ये नॉर्मल लहसुन ही लगता है।
हम्म।
सिर्फ बीज जो मैं बदलने को कह रहा था, यूपी में अभी का मैं नहीं बोल रहा, मैंने 25 साल पहले भी बोला था, जब यूपी और गुजरात एक वो बड़े स्टेट होते थे जो लहसुन की मार्केट को अप डाउन गए थे।
अच्छा, ड्राइव करते थे ये। अच्छा।
हाँ, ये ये मैं 25 साल पुरानी बात बता रहा हूँ, मेरे को खुद को 35 साल हो गए लहसुन बेचते हैं।
अच्छा। हाँ, हम्म।
तो 25 साल पहले गुजरात और यूपी एक ऐसे राज्य थे जहाँ सबसे ज़्यादा लहसुन होता था। जब भी उधर कम बढ़ती होता था तो हिंदुस्तान की मार्केट अप डाउन होती थी।
हम्म।
उस टाइम मैंने बोला था भाई साहब बीज चेंज करो, बीज आपका थोड़ा हल्का होता जा रहा है।
हम्म।
तब से, तब ये सोशल मीडिया था नहीं, हम जितनों को बोलते थे वो कहते थे भाड़ में जाओ, अपने को क्या कहना।
ठीक बात।
तो वो आज सब झेल रहे पिछले दस साल से। वहाँ का लोकल आदमी यूपी का, गुजरात का, दूसरे राज्यों में बैठ के धंधा कर रहा है।
हम्म।
पिछले साल से हम लगे हुए थे, दो सालों से कि बीज चेंज कर दिए, लोगों ने माना, जो सुनते थे, जिनको दिख रहा था कि इसकी बात सही बैठती है, तो उन्होंने उस पर भी विश्वास किया, बीज चेंज किया।
हम्म। हम्म। अच्छा।
जिन्होंने बीज चेंज किया सर सर उनका माल, ये दो खेत हैं लगे लगे, एक ने बीज चेंज करा उसका बिका एक सौ बीस तीस रुपये किलो, और जिसने नहीं किया उसका बिका पचास साठ रुपये किलो।
हम्म। हम्म, डबल का फर्क आ गया जी।
प्लस बैठ उसकी बैठ रही है एक बीघे पे बीस क्विंटल, उसकी बैठ बैठ रही है एक बीघे पे छः क्विंटल, सात क्विंटल, चार गुना का फर्क है सर।
हम्म। हम्म, तो चार गुना का फर्क हो गया। हम्म।
अब यहाँ पे किसान को समझ आ रहा है इस साल, तो इस साल आपके दो राज्यों में बीज चेंज होंगे,
हम्म। हम्म।
उसकी भी डिमांड निकलनी है।
हम्म।
इधर लोकल जो अपने इंडियन डिमांड है वो निकलनी है, इधर एक्सपोर्ट की भी निकलेगी।
हम्म।
तो सर अभी दूर दूर तक अपने को तो डाउन दिखता नहीं।
पचास हज़ार रुपये होगा भाव।
प्लस एक मिनट, प्लस मैंने डेढ़ महीना पहले बोला था इस बार धूप बहुत पड़ेगी, उससे माल डैमेज बहुत होंगे, वो बहुत हुए हैं।
हम्म।
आप markets में घूम रहे हैं, आपको पता है दो राज्य में सबसे ज़्यादा डैमेज हुआ है, एमपी में और राजस्थान में।
हम्म। हम्म।
बहुत माल डैमेज होता है क्योंकि गर्मी इतनी पड़ी है। हमारे किसान हैं मथानिया के जसराज जी, उन्होंने प्याज रखा था, मित्र है मेरे, उन्होंने पंद्रह हज़ार कट्टा प्याज रखा था।
अच्छा।
आज वो बता रहे हैं कि खुराना जी सिर्फ दस दिन के अंदर, दस दिन पहले तो प्याज एकदम ठीक पड़ा था, सिर्फ दस दिन में पंद्रह हज़ार कट्टे में से पाँच हज़ार कट्टा रह गया बस, दस हज़ार कट्टा डैमेज हो गया
अच्छा। अच्छा, प्याज का। ओहो, गर्मी की वजह से।
गर्मी की वजह से।
तो जिन किसानों ने लहसुन रखा हुआ है उनको, उन पे भी दिक्कत है।
उन पे भी दिक्कत है, किसान हो या व्यापारी हो, माल सेंटेड बहुत हुआ है।
हम्म। हम्म।
मैं बार बार इसलिए बोल रहा हूँ, हमने किसी रूमर में नहीं आना।
हम्म।
कहीं भी इंडिया में इतना माल नहीं पड़ा कि जो हम उठा के किसी भाव बेच दें।
हम्म।
आराम आराम से बेचो, कोई हमने ब्लैक मार्केटिंग नहीं करनी।
हम्म।
मैं अभी आपने बोला पचास हज़ार का भाव आएगा, सर मैं कभी इस हक में ही नहीं हूँ।
हम्म।
मैं हमेशा ये कहता हूँ जब भी नाजायज़ हो गवर्नमेंट को इम्पोर्ट खोलना चाहिए।
हम्म।
सर मैं शुरू से आपसे पाँच साल पहले भी आपको एक बात बोली थी, तब जितेंद्र खुराना को कोई नहीं जानता था, आज दुनिया जानती है तो थोड़ा उस बात का लोग,
हम्म। हम्म। इसको आप नाजायज़ कैसे कह रहे हो कि किसानों को अगर अच्छा भाव मिल रहा है तो जायज़ ही है, अच्छा है।
मैं वही बता रहा हूँ सर। सर किसानों को देखो, अब यहाँ पे बात आ जाती है किसानों को तो पाँच सौ भी चला जाए बहुत बढ़िया, आम आदमी कहाँ जाएगा
हम्म। हम्म। आम आदमी कितना खाता है लहसुन?
सर? क्या बात कर दी, बजट बिगड़ता है घर का।
हम्म।
असल में आपको फ़र्क नहीं पड़ेगा क्योंकि आपने कभी लहसुन खरीदने भी नहीं गए होगे सर, मैं गारंटी देता हूँ आपको।
हम्म। ठीक कह रहे हो आप।
लेकिन वहाँ फ़र्क पड़ता है जहाँ खुद आदमी खरीदने जाता है ना, पता चलता है आज सौ रुपये का सौ ग्राम हो गया, तो आदमी टेंशन में आया था कि यार लेना भी है बट अब कम लूँगा।
हम्म। हम्म। लेकिन हमने ये चीज़ ऑब्जर्व की है पिछले तीन चार साल से स्पाइस मार्केट का बड़ा ट्रेंड बड़ी तेज़ी के साथ बदला है।
जी बिल्कुल बताइए जी।
आपने लहसुन की बात की, चूँकि मैं मार्केट को ट्रैक करता हूँ तो मार्केट के अंदर में हमने देखा लहसुन, जीरा, जीरा अभी दो साल पहले आपका साठ रुपये से लेके एक सौ बीस रुपये बिक रहा था, वो भाव हो गया छः सौ रुपये से लेकर के और एक हज़ार रुपये किलो।
जी। जी।
ठीक है, तो जब वो जीरा हो सकता है तो लहसुन क्यों नहीं हो सकता? एक बात, क्योंकि सब्जी के अंदर जीरा भी उतना ही डलता है जितना लहसुन डलता है, ज़्यादा लहसुन तो डलता नहीं है।
बिल्कुल जी।
पहले घरों के अंदर में लहसुन के अचार ज़रूर डलते थे, वो आज भी डलते हैं।
हाँ।
ठीक है जी। दूसरी चीज़, जब हम फार्मर्स की बात करते हैं तो फार्मर का इनकम ऑफ सोर्स कहाँ से बढ़ेगा? ठीक है, अब तेजी कौन लेकर के आ रहा है, कहाँ लेकर के आ रहा है, किस पर्पज़ के लिए लेके आ रहा है, लेकिन जो भी ला रहा है उसका कुछ ना कुछ हिस्सा किसान के पास तो जा ही रहा है। अगर मान लीजिए कि तीन सौ रुपये पर किलो पर हाजिर बाजार के अंदर में अभी पीछे लहसुन बिका और कुछ मंडियों के अंदर तो हज़ार रुपये किलो भी बिका, बॉम्बे के अंदर हमने कई रिपोर्ट्स उसकी निकाली कि एक हज़ार रुपये किलो भी निकला रिटेल के अंदर पिछले साल।
बिल्कुल। पिछले साल।
ठीक है जी। और अगर हाजिर के अंदर अगर हम बात करें, थोक बाज़ार की बात करें, तो थोक बाज़ार के अंदर तीन सौ रुपये किलो किसान का लहसुन बिका। तो भाई अगर रिटेल के अंदर हज़ार रुपये बिका तो तीन सौ रुपये किसान के पास भी गए। हालांकि ये और बात हो सकती है कि किसान का जो वॉल्यूम है, नंबर ऑफ फार्मर्स जिसके पास में उसका फ़ायदा गया होगा वो कम होंगे, और जिस समय पर उसको फ़ायदा मिलना था और नहीं क्रॉप आई तब price क्रैश कर गए।
हम्म हम्म। सर मैं वही तो कह रहा हूँ, किसानों को इतना नहीं मिल पाता, ये जो मैनिपुलेट करते हैं markets को, वो घुमाते हैं गेम, जो इम्पोर्टर्स हैं।
ठीक है, तो हम्म, लेकिन वो रिस्क पर भी तो रहते हैं, वो रिस्क पे भी तो रहते हैं।
सर अपने को उनको देखना ही नहीं, क्यों?
हम्म,
ये कुछ कुछ सौ लोग हैं, कुछ सौ, या करोड़ों की जनसंख्या है हिंदुस्तान की जो खाती है, लाखों किसान है।
चंद लोग हैं। हम्म। करोड़ों किसान है जी, बिल्कुल। हम्म।
अगर हम इनको ही तरीके से एक वो कह लेना, एक लाइन बना दें, एक पुल बना दें कि किसान की लागत भी निकल जाए, वो अपनी दाल रोटी भी निकाल ले और जो कंज्यूमर है उसको भी एक जेन्युइन रेट पे मिल जाए।
हम्म। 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 क्योंकि लहसुन जो है, अगर प्याज और लहसुन को कंपेयर करें तो लहसुन जो है वो प्रीमियम क्वालिटी है, प्रीमियम प्रोडक्ट कह सकते हो आप इसको, क्वालिटी नहीं प्रीमियम प्रोडक्ट है, जिसके बिना मुझे लगता है कि आपकी दाल रोटी चल सकती है।
जी बिल्कुल।
ठीक है जी।
हाँ।
तो और दूसरी इसके बीच के अंदर में सबसे बड़ी चीज़, अगर मान लीजिए कि एक्सपोर्ट खुलता है और एक्सपोर्ट अच्छा होता है इस बार, साठ हज़ार की बजाय एक लाख मीट्रिक टन के आसपास अगर एक्सपोर्ट हो जाता है, ठीक है, तो भाव क्या देखते हो आप?
जी। सर अगर एक्सपोर्ट अच्छा खुल जाता तो लहसुन तीन सौ पे चला जाएगा, बिल्कुल चला जाएगा, कोई बड़ी बात नहीं।
वापस तीन सौ रुपये हो जाएगा। हम्म।
सर बात तीन सौ, चार सौ, पाँच सौ की नहीं हो रही, बात ये हो रही है कि वो रेट क्या किसानों को मिल पा रहे हैं या नहीं मिल पा रहे, या वो रेट आते आने से पहले ही एक माहौल बना के किसानों से माल बिकवा दिया जाता है, उसके बाद वो रेट आए जाते हैं।
हम्म। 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 हम्म।
तो ये इस कड़ी को तोड़ रहा था मैं पिछले दो तीन साल से।
हम्म। हम्म।
इस कड़ी को तोड़ने की वजह से ऐसे कमेंट्स आ रहे हैं कि खुराना मैनिपुलेट कर रहा है।
हम्म।
खुराना ने ज़िंदगी में ना एक्सपोर्ट किया, ना इंपोर्ट किया, ना कभी अपना स्टॉक किया, सिंपल सा आड़त का काम किया है।
हम्म। जो आता है उसको आप बिकवाने का काम करते हैं।
बेचते हैं, अपनी कमीशन पहले किसान पे लगती थी, उसका गवर्नमेंट ने ग्राहकों पे कही थी, तो अब उस पर खरीदार पे लगती है।
हम्म। हम्म। अच्छा।
सिर्फ अपनी ईमानदारी से एक काम कर रहे हैं कि जो लागत, जो एक्चुअल रेट होना चाहिए वो किसान तक पहुंच जाए, उस काम पे हम लगे हुए हैं।
हम्म।
भाव आपका तीन सौ हो, भाव भले चार सौ हो, कम से कम किसान जो पैदा करने वाला है उसका कुछ वो, उसको कुछ तो फायदा मिले बेचारे को।
अभी हमने पीछे देखा मध्य प्रदेश के कुछ ऐसे किसान थे जिन्होंने अपने खेत में जो लहसुन उगा रहे थे तो सीसीटीवी कैमरे भी लगाए थे।
कत्ल हो गया सर।
हाँ, तो और
नए नए में लहसुन में सिर्फ अपने माल को सेफ रखने के लिए आप देखें किसान मेहनत कहाँ कहाँ करता है।
हाँ। हम्म हम्म हम्म।
उन्होंने कैमरे लगाए अपने खेतों पे और कुछ एक दो लोग जो है वहीं पे रहना चालू किया।
हम्म। बिल्कुल।
वो ये न्यूज़ है, आप देख लीजिएगा, जनवरी की न्यूज़ है, उस उस बुजुर्ग का कत्ल किया हो गया।
हम्म। अच्छा।
हाँ, लहसुन चोरी किया गया, भाई खेत में गड़ा हुआ उखाड़ के ले गए जी, और उस बंदे का कत्ल कर दिया गया।
अच्छा, चोर। हम्म। जो ओनर था, जो किसान था।
हाँ,
अच्छा।
तो सर ये चीज़ें भी फेस करता है किसान।
हम्म।
किसान के अगर कभी सोचना हो तो कभी चलिए मेरे साथ, घूम के आते हैं।
हम्म। हम्म।
मैं आपको पर्सनल इनवाइट कर रहा हूँ, जिस दिन आप कहेंगे मैं चलूँगा साथ में।
बिल्कुल चलेंगे जी, बिल्कुल।
और आप देखिएगा, जितेंद्र खुराना मार्केट मैनिपुलेट नहीं करता, किसान उसको बहुत प्यार करते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
आप देखिएगा सम्मान क्या मिलता है।
हम्म।
और यही सम्मान मैं चाह रहा हूँ हर उस आदमी को मिले जो इस ट्रेड से जुड़ा हुआ है। वो तब मिलेगा।
नहीं, वहाँ पे क्योंकि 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 ट्रेडर तो ये कहते हैं कि जी अब के- खुराना जी को प्यार बहुत मिलता है किसानों से। अब वो किसानों को कह देते हैं कि माल रोक लो, बेचना नहीं है, मंडी में माल ही नहीं आता, price बढ़ जाते हैं।
तो सर वो आप भी कह लो ना, आप भी उनको सही सलाह दो ना।
हम्म। हम्म।
आप बताओ कि भैया ये गर्मी है, इसमें कम लहसुन बिकता है, अभी रोक लो, लिमिटेड लाओ, बारिशें होंगी उसमें बेचना चालू कर दो।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो इसमें क्या मैं मैनिपुलेट कर रहा हूँ?
हम्म।
भाई आज आपके घर में आऊँ मैं, आपको भाई साहब खाने में लहसुन की चटनी और बनवा दो, तो मैं क्या कहूँगा, भैया लहसुन की चटनी छोड़ दो, भाई साहब कुछ ठंडा पिला दो, यही बात होगी।
हम्म। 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 हम्म।
तो सर मैं टाइम टू टाइम, और ये एक राज्य के नहीं, हर अभी पीछे एमपी और राजस्थान वाले नाराज हुए थे कि जी आप तो हिमाचल और श्रीनगर वालों की बात करने लग गए।
हम्म। हम्म।
तो सर उस टाइम उनका टाइम आया हुआ था, उनका माल निकल रहा था, अगर मैं उस टाइम गाइड नहीं करता तो उनकी कटिंग हो जाती, क्योंकि सबको पता है मार्केट इस साल तेज जानी है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो टाइम टू टाइम सबको गाइड करता गया ना, आज आपके पास भी माल पड़ा, उनके पास भी माल पड़ा।
हम्म। हम्म।
सबसे बड़ी बात जो जिस वजह से किसान प्यार करता है साहब, आज व्यापारियों से ज़्यादा किसानों में माल पड़ा है।
हम्म। बिल्कुल।
ये आपको ज़्यादा पता होगा क्योंकि आप एक एक राज्य में एक एक मंडी कवर कर रहे हो आप।
बिल्कुल। हम्म। बिल्कुल। हम्म।
व्यापारियों से ज़्यादा किसानों में माल पड़ा है, तो ये वजह है सर किसान प्यार करते।
बिल्कुल। हमने मध्य प्रदेश के बहुत सारे किसानों से बात की, उन्होंने अभी 25-30 परसेंट, किसी ने 40 परसेंट, किसी ने 50 परसेंट ही माल बेचा।
मैं कह रहा हूँ साठ परसेंट सबने बेच लिया होगा, चालीस परसेंट तो पड़ा है सर।
हम्म। चालीस परसेंट फिर भी पड़ा हुआ।
आज दो साल पहले का रिकॉर्ड देख लेना, किसी किसान पे ऐसे माहौल में जब तेजी आ रही होती है, दिख रही है, ऐसे माहौल में किसी पे नहीं रखता नहीं, उसको पल्ले ही नहीं पड़ता था।
हम्म हम्म। हम्म। नहीं रखता था जी। हम्म।
किसी पे दस परसेंट रहता था, किसी पे पाँच परसेंट, किसी पे पंद्रह परसेंट।
हम्म।
तो आज अगर लोगों पे चालीस परसेंट माल पड़ा है तो उसमें जितेंद्र खुराना ने क्या कमा लिया या उसका क्या चला गया, क्या खो दिया उसने,
हम्म। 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 हम्म।
बताया आप।
हम्म।
मैंने उसे प्यार कमाया साहब। मेरी तो उस दिन भी मैं एक मंत्री साहब के साथ बैठा था, मैं सर जिस राज्य में बोलो जो गार्लिक प्रोडक्शन वाले राज्य हैं, जिस राज्य में बोलो आप चलो और बीस हज़ार पंद्रह हज़ार की तो भीड़ ऐसे ही इकट्ठी हो जाएगी।
हम्म। हम्म।
तो हंसने लग गए, कहे नेता क्यों नहीं बन जाता?
हाँ ठीक बात है, इलेक्शन लड़ लीजिए जी, आप तो फुल फार्मर लीडर हो गए।
अरे सर सर कोई फार्मर लीडर नहीं है, ना बनना चाहता हूँ, ना नेतागिरी करनी है, सिंपल सा आड़ती हूँ, उसी में अपनी औकात में रहना चाहता हूँ, औकात में रहता हूँ।
हम्म। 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 हम्म।
कोई किसी भी तरीके का घमंड नहीं करता कि किसान मेरी सुनते हैं, रोकूं रोकते हैं, बोलूं बेचने को बेचते हैं।
हम्म। हम्म।
सिर्फ एक यही तमन्ना होती है, एक भी किसान का भला हो गया अगर मेरे से तो हमने भैया ज़िंदगी जी ली, बहुत है हमारे लिए।
हम्म। हम्म।
आज आपने मेरे को मौका दिया है अपने यहाँ बुलाने, बुलाया आपने, मैंने अपने व्यूज़ रखे हैं। एक व्यूज़ और रखना चाहूँ जो इस सब चीज़ से हटके
बिल्कुल रखिए ना।
कि भैया शहर वालों के लिए भी है, किसानों के लिए भी है। किसान तो कहते ही हैं खैर, सबसे ज़्यादा शहर वालों के लिए, क्योंकि सबसे ज़्यादा फेस शहर वाले कर रहे हैं।
हम्म। हम्म।
किसी भी गांव में चले जाना, वहाँ कोई पानी को का पानी के लिए लड़ नहीं रहा, सब पे पानी पूरा है, सबके ट्यूबवेलों में खूब पानी है।
हम्म। हम्म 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 हम्म, जी।
किसी भी गांव में चले जाओ, दो चार गांव छोड़ के।
हम्म। हम्म।
आज हम शहर में पानी की बहुत बड़ी कमी फेस कर रहे हैं।
हम्म। बिल्कुल।
तो सर आज इस चैनल के माध्यम से रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि हर आदमी एक एक पेड़ पर्सनल, अगर घर में पाँच है तो भैया पाँच पेड़ लगा लो, अपना कर्जा खड़े खड़े उतार लो ज़मीन का।
हम्म। ठीक बात है।
ये कर्जा उतारने का टाइम है, ज़मीन का कर्जा उतार लो।
हम्म।
महीने के बाद आपको लकड़ी चाहिए, हिंदू को भी, मुस्लिम को भी, क्रिश्चियन को भी, सिख को भी।
हम्म। ठीक बात है।
तो लकड़ी लोगे तो ज़मीन सही, तब कर्जा चढ़ेगा।
हम्म। हम्म।
अभी उतार लोगे तो आपकी आने वाली पीढ़ियाँ इसका सुख भोगेगी।
हम्म हम्म। नहीं, बिल्कुल ठीक बात है, क्योंकि जिस ता- तापमान को इस समय पर हिंदुस्तान झेल रहा है और रिकॉर्ड गर्मी जो इस समय पर फेस हो रही है, ना सिर्फ ऐसा नहीं है कि शहर में ये दिखते हैं, बल्कि इस समय पर आप गाँवों के अंदर चले जाइए, आप देखिए पहाड़ी इलाकों के ऊपर पे 40 डिग्री से नीचे का टेम्परेचर नहीं है।
दिक्कत है जी, मैं हिमाचल में गया हूँ, वहाँ पे बहुत हाल खराब।
हाँ ठीक है ना जी। तो प- पूरे देश के अंदर में इस समय पर तापमान जो है और जो गर्मी का, देखिए इसके पीछे सिर्फ पेड़ कटिंग नहीं है, बहुत सारे कारण हैं। जिस आंखें बंद करके जो विकास के नाम के ऊपर पे जो धज्जियाँ उड़ रही हैं जंगलों की, ठीक है, और जो पहाड़ों को चीरा जा रहा है, ठीक है, वो कहीं ना कहीं इसका कारण है। ग्लोबल वार्मिंग जिसकी हम बात करते हैं, एसी आपके चल रहे हैं, उसके पीछे से जो हीट निकल रही है तो वो कहाँ जा रही है, वो आपके एनवायरनमेंट में ही आ रही है।
वही है, वो कहाँ जा रही है?
तो ये बहुत सारे ऐसे कारण हैं जिसकी वजह से जो देखिए आपका पहले जो वेदर था, वेदर का साइकिल चेंज हो गया, ठीक है जी, एक एक महीना आगे हो गया।
बिल्कुल एक एक महीना आगे हो गया अगर आप
अभी जो मानसून की हम बात कर रहे हैं, मानसून भी अभी जो जून के अंदर में मानसून था वो कमज़ोर पड़ गया।
जी
कमज़ोर पड़ने के बाद अभी जुलाई के अंदर में उम्मीद है कि बरसेगा।
जुलाई में उम्मीद है बिल्कुल।
सर, जो क्रॉप का जो साइकिल था वो चेंज हो रहा है, ठीक है जी।
वो चेंज हो गया।
राजस्थान के अंदर में जहाँ पे सूखा पड़ता था वहाँ बर्फ़ गिरती है, ओले पड़ रहे हैं।
ओले पड़ रहे हैं।
तो ये जो क्लाइमेट चेंज है ये कहीं ना कहीं एक प्र...
तो बहुत खतरनाक वार्निंग दे दी है नेचर, बहुत बड़ी वार्निंग दे दी है।
हाँ। बिल्कुल।
अभी भी हम नहीं समझे ना, अभी हम बहुत बड़ी ख्वाबों की दुनिया में जी रहे हैं। कुछ बातें कड़वी लगेंगी सर मेरी, तो पहले माफ़ी मांग ले तो भाई कड़वी लगे तो माफ़ी।
हम्म। नहीं नहीं नहीं, बिल्कुल कोई बात नहीं।
अभी हम ख्वाबों की दुनिया में जी रहे हैं कि भाई पानी क्या है साला पाँच सौ रुपये देंगे बोतल उठा लाएगा, या पाँच हज़ार रुपये देंगे पानी का टैंकर आके मेरा घर फ्री हो जाएगा।
हम्म। टैंकर है।
सर कितने दिन?
हम्म।
आने वाले दस साल बाद जब आपके बच्चे बड़े होंगे या आप भी होंगे,
हम्म। बिल्कुल बिल्कुल, अपकमिंग जनरेशन के लिए दिक्कत होगी दस साल के बाद, बहुत हम्म, बहुत बड़ी दिक्कत होगी।
हो सकता है तब आप पे पैसा ना हो, तब क्या करेंगे आप?
हम्म, बहुत बड़ी दिक्कत होगी।
और ये बहुत खतरनाक लेवल पे क्लाइमेट चेंज होता है।
हम्म। बिल्कुल।
एक आज अगर आप बीज लगा रहे हैं, पेड़ को बड़ा होने में तीन साल चार साल लगेंगे, कोई हवा में नहीं होने वाला कुछ भी।
बिल्कुल। हम्म हम्म।
तो आज अगर आप सोचते हैं, और ये टाइम है लगाने का, हर तरह का फ्रूट मार्केट में है, आप जो गुठलियाँ फेंक देते हैं, कुछ नहीं, अपने मालिक को पचास सौ देना है और फ्री का बीज लगना है, इसमें कुछ आपके पैसा नहीं लग रहा।
हम्म। बिल्कुल। हम्म हम्म।
लेकिन जब ये पेड़ बढ़ जाएगा आपको खुश होगी।
लेकिन उस पेड़ को लगाने के लिए जगह भी तो होनी चाहिए।
सर कोई ज़रूरी थोड़ी ना अपने गार्डन में लगाना है, आप रोडों के किनारे लगा दो यार, इतनी जगह ही जगह है।
हम्म
देखने जब हम बैठेंगे ना तो बहुत जगह है, अगर हम नहीं देखने बैठेंगे तो जगह ही नहीं है।
हम्म। हम्म।
सर मेरा आपको मतलब मेरा ड्राइवर है तो किराए के मकान में रहता है।
हम्म।
पिछले हफ्ता पहले ऐसे हमारी बात हो रही थी, मैं कहा यार वो आम चालू हो गए, मैंने ना आम का ना वो पेड़ लगाना है।
हम्म।
तो मैंने कहा कहाँ लगाओगे? मैं पार्क में लगा देंगे, पीछे पार्क है कहीं लगा लेंगे।
हम्म।
मैं भाई मैं भी लगाऊंगा। मैं तू कहाँ लगाएगा?
हम्म। हम्म।
तो पूछो तो सही लगाएगा कहाँ? कहे ये पार्क आपके लिए, हमारे लिए भी तो पार्क है।
पार्क है, बिल्कुल ठीक बात है, बिल्कुल ठीक है।
पॉइंट समझो सर, ये लगाने की इच्छा शक्ति है, ये आपकी इच्छा शक्ति है, आपको अपनी आने वाली पीढ़ियों को क्या देके जाना है।
हम्म। हम्म।
तो सामने वाले ने पप्पा गिन के उसके घर में चार मेंबर हैं, दो बेटे और एक मियाँ बीवी। बंदे ने चार जगह अलग अलग जाके बीज उगवाया।
हम्म हम्म हम्म, बहुत अच्छी बात है ये।
तो सर ये इच्छा शक्ति की बात है।
बिल्कुल, ये मैसेज ज़रूर होना चाहिए और निश्चित तौर के ऊपर पे जो इस समय का जो क्लाइमेट चेंज है और डिमांड भी है, वृक्ष लगाने चाहिए और इसमें कहीं कोई दोराय भी नहीं है और इसमें कोई भिन्न भी नहीं हो सकता इस विचार से। अब वापस आते हैं, एक रैपिड फायर में तीन सवाल तीन सवाल लूँगा, जल्दी जल्दी आपने उसका जवाब देना है।
जी।
क्या जितेंद्र खुराना मार्केट मैनिपुलेट करते हैं?
बिल्कुल भी नहीं।
क्या लहसुन पचास हज़ार रुपये होगा?
इस बारे में थोड़ा सा दिक्कत है, क्योंकि जैसे ही मार्केट 250-300 क्रॉस करेगी या आएगी तो मार्केट इंपोर्ट खुल जाएगा।
इंपोर्ट कहाँ से होगा?
सर देखो, इंपोर्ट के लिए दूसरी कंट्रीज़ भी हैं, लेकिन जैसे अफ़गानिस्तान है, इराक है, ईरान, तजाकिस्तान, बलूचिस्तान, ऐसे कई जगह हैं जहाँ पे माल होते हैं।
हम्म। हम्म। लेकिन जो भारत का जो लहसुन का जो प्रोडक्शन है, प्रोडक्शन में तो कहीं कोई कमी नहीं है, प्रोडक्शन तो बहुत अच्छा है, तैंतीस लाख मीट्रिक टन के आसपास का प्रोडक्शन है, यही एवरेज रहता भी है, प्रोडक्शन में कोई कमी नहीं है।
कोई कमी नहीं, कोई कमी नहीं, बिल्कुल कोई कमी नहीं है प्रोडक्शन में। हाँ
उसके बावजूद क्या आपको लगता है कि इंपोर्ट की ज़रूरत पड़ेगी?
सर देखिए, इसमें बिल्कुल अगर मार्केट कुछ जयचंदों के हाथ में आ गई,
हम्म।
जिनको दिक्कत है, ये जिन्होंने क्वेश्चन किया था, तो हो सकता है मार्केट वहाँ तक ले जाए, जिसकी पूरी कोशिश है मैं जाने नहीं दूंगा कि गलत हाथों में भाव बढ़ेंगे, भाव 200 250 जा ही रहे हैं, आगे जाएंगे।
हम्म। हम्म। हम्म हम्म। हम्म। हम्म।
क्यों? जो मार्केट डैमेज हुए, अगर ये नहीं होते तो मार्केट 150 से 200 पे घूमती।
हम्म। हम्म।
माल डैमेज हुआ है और बीच में भी डिमांड चलेगी तो मार्केट 200 250 तक जाएगी।
हम्म।
अगर ये जैसे ही 300 पे जाएगी तो हम सरकार से आग्रह करेंगे इंपोर्ट खोल दो।
हम्म। तो इम्पोर्ट तो अभी भी खुला हुआ है, इम्पोर्ट तो आप लहसुन तो मंगवा ही सकते हैं।
नहीं सर, चाइना का, चाइना से तो बंद है, दूसरी कंट्री से मंगवा सकते हैं, अभी उनको पड़ता नहीं आ रहा, उनका पड़ता आता है 200 रुपये किलो पे, उसके मुकाबले अपना इंडियन लहसुन 150 में मिल रहा है।
चाइना से बंद है लेकिन। अच्छा। हम्म। हम्म हम्म हम्म।
भाई हमारे को श्रीनगर मिलता है 130-40 में, हमारे को हिमाचल मिलता है 150 से 180 में, तो वो माल मिल रहे हैं।
हम्म। हम्म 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 हम्म
तो इसलिए उन लोगों की हिम्मत नहीं आने की। मैं जो श्रीनगर पे फोकस कर रहा था कि हमारे को अगला साल और ज़्यादा फसल लगानी है, जिस दिन श्रीनगर, हिमाचल और उत्तराखंड में माल बढ़ गए तो समझ लेना विदेशी मालों को सोचना भी पड़ेगा, पहले 10 बार सोचना पड़ेगा इंडिया में माल लाएं कि नहीं लाएं।
हम्म। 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 किसान अपने यहाँ पर कितने समय तक लहसुन की क्रॉप को संजो करके रख सकता है कि ख़राब नहीं हो?
सो किसान 8 महीने 10 महीने आराम से रख सकता है।
तो कितना परसेंट डैमेज हो सकता है उसमें?
सो उसमें डैमेज देखिए, ये जिस हिसाब से धूप पड़ी है तो इसमें कुछ नहीं आप कैलकुलेशन लगा सकते कितना परसेंट। इसमें आपका स्टॉक करने का तरीका क्या है।
हम्म।
कई लोगों का डैमेज नहीं हुआ, उन्होंने कूलर वूलर लगा के ठंडा कर रखा था माहौल एकदम, तो जो टेम्परेचर बाहर 50 था वो उनके गोडाउन के अंदर 20, 22, 25 पे था।
हम्म। हम्म। हम्म।
एक एमपी में है बंदा, उस बंदे ने एक गोडाउन में आठ कूलर लगाए हुए हैं।
हम्म।
एक गोडाउन में आठ कूलर, एग्जॉस्ट फैन अलग लगे हुए हैं, ऊपर के सीलिंग फैन अलग लगे हैं, उसका माल डैमेज नहीं हुआ बिल्कुल भी।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो ये हमारे रखने का तरीका है।
हम्म। लेकिन हर किसान के पास तो ये सुविधा नहीं है ना।
इस साल थोड़ी सी प्रॉब्लम क्या आई थी, मैं वही बता रहा हूँ। इस साल थोड़ी सी प्रॉब्लम क्या आई थी, किसानों ने कच्चा माल खोद के रख लिया था तो वो जल्दी डैमेज हुआ है।
हम्म।
जिनका पक्का माल खोदा, लेट खोदा और आराम से जिन्होंने निकाला, वो माल अभी भी टिके हुए।
हम्म।
तो इसमें बहुत कुछ सीखने और समझने की ज़रूरत है किसानों को कि एक चीज़ पूरी पकने दो फिर निकालो।
हम्म। हम्म।
तो उसके अच्छा एक और बहुत महत्वपूर्ण चीज़ है सर, आपके रैपिड फायर में मैं एक ये एक चीज़ और याद आ गई, मैं बता दूं कि किसान भाइयों को अपनी फसलों को जो बचाना है, इसमें कई फॉलो कर रहे हैं मेरी बात को, बहुत किसान फॉलो कर रहे हैं।
हम्म हम्म। हाँ हाँ बिल्कुल बताएं बताएं बताएं।
जिस दिन लिस्ट ये भाई साहब मांगेंगे ना, जिन्होंने कहा मैनिपुलेट कर रहे हो, मैं उस दिन लिस्ट दूंगा।
हम्म।
कई सौ किसान की लिस्ट है मेरे पास जो मेरी इस बात को फॉलो करना चालू कर चुके हैं पिछले साल से।
हम्म हम्म हम्म।
गोमूत्र और गोबर का मिश्रण, जो मैंने पहले भी आपके इंटरव्यू में बोला था कि आप एक ड्रम रखें, दो तीन जो केमिकल वाले 200-250 लीटर वाले नीले रंग के ड्रम आते हैं, ढक्कन समेत रखिए, उसमें गोधन सबके पास है, अब गाय भैंसें सबके पास है।
हम्म। हम्म हम्म। हम्म।
तो जब आपकी गाय या भैंस जब यूरिन पास कर दिया, जब मल त्याग दिया, उसी टाइम वो उठा के आप उसमें डालें और ढक्कन बंद करें।
हम्म।
एक ड्रम भर जाए, पंद्रह दिन रखिए उसको ऐसे बंद का बंद, फिर दूसरा ड्रम चालू कर दीजिए। पंद्रह दिन बाद वो जब निकलेगा मटेरियल, उस मटेरियल को आप अपने खेतों में डालो।
खाद बना दीजिए, गोबर की खाद।
ये देसी चीज़ हो गई।
हम्म।
उस होता क्या, दो तरीके से बनती है। लोग गड्ढा करके भी गोबर इकट्ठा करते रहते हैं, लेकिन उसकी ना गैस निकल जाती है।
बिल्कुल। हम्म।
ये जो ढक्कन बंद करके है, एक बहुत अच्छे साइंटिस्ट हैं, उन्होंने मेरे को समझाया था, जो इसी पे शोध करते हैं।
हम्म। हम्म।
तो उन्होंने ही बताया था कि अगर ऐसे रखते हैं तो इसका जो एक्चुअल इफेक्ट है, जो ज़मीन को ऑक्सीजन चाहिए, जो ज़मीन अपने आप को दोबारा से जनरेट कर लेगा, तो उसके लिए वो तरीका है।
फर्टाइल कर लेती है। हम्म। हम्म।
तो सर वो तब से मैं पिछले साल से गाइड कर रहा हूँ, वो कई सौ किसान कर रहे हैं।
हम्म। हम्म।
उनका आप ये लगा लें कि उनको किसी भी तरीके की दवाई की ज़रूरत नहीं पड़ी है।
हम्म।
आप जो जो किसान भाई मेरे को फॉलो करता है, जो जो इस चीज़ को फॉलो करता है, वो इस चैनल पे ज़रूर कमेंट करना, जिससे लोगों को पता चले कि आप लोग कर रहे हैं उसका क्या फ़ायदा हुआ है।
हम्म।
इससे आप बैठे बैठाए घर में सिर्फ एक कमेंट से आप धर्म भी कर लेंगे अपना, क्योंकि जागरूकता जितनी फैलाई जाए और किसी एक का भी भला हो गया तो ये समझ लेना आपने जंग जीत ली।
हम्म। हम्म बिल्कुल निश्चित तौर के ऊपर। क्या लगता है इस साल ब- अ, लहसुन का एक्सपोर्ट एक लाख की फिगर को पार करेगा?
सर देखिए, मेरा एक्सपोर्ट में कहीं भी कोई टच नहीं है, लेकिन मैं इतना जानता हूँ जिस भी कंट्री को हमारा माल जाता है वो कंट्री हमारे माल को पहले प्रेफर करती है।
हम्म। हम्म। हम्म।
हमारा मतलब ये ना सोच लेना मेरा, इंडिया का, हिंदुस्तान का जहाँ भी जिस कंट्री में माल जाता है वो पहले उसको प्रेफर करती है कि पहले वहाँ से माल आए।
हाँ हाँ समझ गया। हाँ। हम्म।
अब रेट डिफरेंस क्या है, सामने वाली कंट्री कैसे मैनिपुलेट कर रही है, वो उस चीज़ को मैटर करता है।
हम्म। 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 चाइना को कैसे कम्पीट किया जा सकता?
सिंपल सा फंडा है सर, बहुत सिंपल सा, जिसमें मैं लगा हुआ हूँ।
हम्म।
हो गया, एक चिड़िया समुद्र सुखाने के चक्कर में लगी हुई है, वो वाला हाल है मेरा कि एक चिड़िया छोटी सी चोंच से पानी निकालती है कि मैं समुद्र सिखाऊंगा।
बिल्कुल। हाँ ठीक है। तो विष्णु जी का गरुड़, हाँ, तो विष्णु जी का गरुड़ आ जाएगा, चिंता ना करें जी। <laughs>
<laughs> तो सर बहुत सिंपल सा फंडा है। जिस दिन कश्मीर ने प्रोडक्शन तीन गुना कर दी, जिस दिन हिमाचल ने प्रोडक्शन डबल कर दी, और जिस दिन उत्तराखंड ने अपनी प्रोडक्शन तीन गुना कर दी, ये लिख लीजिएगा, आप उस लेवल पे खड़े हो जाएंगे जब आप एक्सपोर्ट उसकी टक्कर पे करना चालू कर देंगे।
हम्म। तो प्रोडक्शन कैसे बढ़ेगा?
सर किसानों को जब रेट मिलेगा तो प्रोडक्शन बढ़ेगा,
तो रेट तो अच्छा मिल ही रहा है।
और अगले साल आप देखना किसान प्रोडक्शन डबल करेगा।
तो लेकिन हमने अमूमन ऐसी साइकिल देखी है कि जब रेट अच्छा मिलता है और प्रोडक्शन ज़्यादा होता है तो उससे अगले साल प्राइजेस बिल्कुल गिर जाते हैं।
टूट जाते हैं, ठीक है। अगला साल हम जितना भी टूट दें, बीस से पचास रुपये लहसुन तो बिकेगा सर,
हम्म। हम्म। लेकिन उसमें क्या किसान की लागत निकलेगी?
नहीं कर, ये देसी माल, ठीक है।
हम्म।
अब दिक्कत क्या आती थी, जब प्रोडक्शन ओवरलोड होती थी तो खरीदार कोई नहीं होता था।
हम्म।
इस साल जो फ्लेक्स की डिहाइड्रेशन मार्केट है बिल्कुल खाली है, बिल्कुल जीरो पे है इस टाइम जी।
हम्म। अच्छा।
आने वाले छः महीने में वो एकदम हैंड टू माउथ हो जाएंगे।
ठीक है।
जो फ्लेक्स सिर्फ एक साल पहले, डेढ़ साल पहले उनतालीस रुपये किलो में दो साल पहले स्टॉक हुआ था, आज क्या रेट चल रहा है सर फ्लेक्स का?
हम्म। एक सौ बीस रुपये के आसपास।
एक सौ तीस रुपये में माल नहीं है, और ये जस्ट बहुत जल्दी एक सौ साठ सत्तर रुपये चला जाएगा।
अच्छा। अच्छा।
अब आप बताएं,
हम्म। हम्म।
ये भी तो कमाई कर रहे हैं ना।
हम्म।
ती चालीस रुपये वाली चीज़ कोल्ड स्टोर में रखी जाती है, ना सड़ रही है ना गल रही है।
हम्म।
ऐसे ही अनियन फ्लेक्स है, ना सड़ता ना गलता, तीन साल की इनकी कैपेसिटी है स्टैंड होने की।
हम्म।
ये मार्केट खाली है जी, अचार इंडस्ट्री खाली है, तो हमारे को कोई दिक्कत नहीं है। रेट डाउन होगा तो आप एक्सपोर्ट में भी आपको ज़्यादा डिमांड आएगी, तो दिक्कत क्या है?
लहसुन की हम्म।
अब ऐसे टाइम में अगर हमारे को पैक हाउस मिल जाए तो हमारे तो किसानों के बल्ले बल्ले हैं।
हम्म। हम्म।
तो हमारे को इस चीज़ पे फोकस करना चाहिए। देखिए हमारा देश कृषि प्रधान देश है, हमारे को फोकस ये कहना चाहिए हम प्रोडक्शन कितनी ज़्यादा बढ़ा सकते हैं, उसको कैसे संभाल सकते हैं।
हम्म। हम्म।
प्रोडक्शन तो बढ़नी कोई बड़ी बात नहीं है, किसान बढ़ा देगा प्रोडक्शन, उसको हम संभाल कैसे सकते हैं इस पे फोकस होना चाहिए।
हम्म। हम्म।
अगर हम उसको संभाल गए तो सर किसान को तो रेट मिला मिला, आप वर्ल्ड में एक देने वाले बन गए।
हम्म।
जैसे हमने गेहूं दिया था तो दुनिया हमारी तरफ ताक रही थी गेहूं के टाइम, तो ऐसे लहसुन पे ताकेंगे लोग हमारे को, क्या बड़ी बात है।
हम्म। हम्म। हम्म।
प्याज पे ताकते हैं लोग हमारे को, कौन सी बड़ी बात है।
हम्म। हम्म।
आज आप प्याज बंद कर दीजिए, दूसरी कंट्रीज परेशान होनी चालू हो जाती है।
प्याज प्याज का तो एक्सपोर्ट प्याज का तो एक्सपोर्ट बैन ही अभी, हालांकि खोल दिया गवर्नमेंट ने, लेकिन कंट्रोल करके चल रही है।
सर गवर्नमेंट अपने हाथ में कंट्रोल करके चलती है ना। आज गवर्नमेंट कंट्रोल हटा दे, आप देख लीजिए तमाशा।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो सर मैं वही तो कह रहा हूँ, प्रोडक्शन बढ़नी चाहिए, प्रोडक्शन बढ़ेगी तभी किसान को आय भी होगी, लेकिन उस बढ़ी हुई प्रोडक्शन को संभालना कैसे है।
हम्म। हम्म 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 हम्म। अच्छा, आप जैसे मंडी में बैठे हैं तो मंडी में प्याज को लेकर के क्या सुगबुगाहट है
तेजी की है, तेज आएगी, तेजी होगी।
और कितने रुपए तक जा सकता है ये?
सर लोग तो सत्तर अस्सी पे बैठ गए।
अच्छा, और ये होलसेल price आप बता रहे हैं या रिटेल?
हाँ, ये होलसेल बोल रहा हूँ सर।
होलसेल का सत्तर अस्सी।
जब बारह रुपये का रेट था मैंने तभी बोला था, जबकि मेरा प्याज का काम नहीं है।
हम्म।
मैंने तब बोला था कि जब गर्मी पड़ेगी, क्योंकि उस टाइम क्वेश्चन किया गया था कि जब गर्मी पड़ेगी तो प्याज पे भी आएगी, सब फसलों पे आएगी, तो क्या आपको प्याज का क्या लगता?
हम्म। हम्म।
तब भी मैंने बताया था मेरा प्याज का काम नहीं है, लेकिन अगर प्याज डैमेज हुई तो ये प्याज पचास रुपये पहुंच जाएगी।
हम्म। हम्म। हम्म।
आज आप देख लीजिए तीस बत्तीस पे आ गई है, बहुत ही जल्दी है। अगर गवर्नमेंट ने एक्सपोर्ट को नहीं रोका तो ये सत्तर अस्सी चली जाएगी, पचास तो बहुत जल्दी चली जाएगी, क्योंकि प्याज ही इतना डैमेज हो गया।
हम्म। अच्छा। हम्म।
मैं बार बार क्या बोल रहा हूँ सर, किसान प्रोडक्शन करने में कभी नहीं घबराता, मैं आप लिख लो, कभी नहीं घबराएगा।
हम्म। हम्म।
वो तो कह रहा है हमारे को मौका दो, हम तो मेहनत करने को तैयार हैं, लेकिन संभालना कैसे है?
हम्म। हम्म।
अरे हमने तो अपना कह दिया, अब आपका काम है।
हम्म।
किसान हमेशा इसी उसमें रहता है। जहाँ गवर्नमेंट एक्टिव हो गई इसको संभालने में, तो सर ये ध्यान रखना, चीन को पछाड़ना कोई बड़ी बात है।
हम्म।
वहाँ के जो नागरिक हैं, देखिए मैं किसी के लिए बुरा नहीं बोल रहा, लेकिन जो हिंदुस्तान का नागरिक है उसकी भावना और चीन के नागरिक की भावना में दमखम, जो लड़ने की क्षमता है बीमारियों से, मौसम से, वो इंडिया वालों में ज़्यादा है।
हम्म। लेकिन आपने चीन वालों से पंगा ले लिया।
तो मेरा क्या उखाड़ देंगे, गोली तो पड़ेगी, पड़ जाए, महीना होगा मर जाऊंगा, नहीं महीना होगा भगवान बैठा।
हम्म। कितनी बार धमकी मिली आपको चाइना से, चाइनीज़ लहसुन से?
देखो सर, तकरीबन तकरीबन चार बार तो मिल चुकी
अच्छा, चार बार आपको धमकी मिल चुकी है।
सर। एक बार तो हमला भी हो चुका है।
अच्छा, तो ये हमला कब और कहाँ हुआ?
हाँ जी, पिछले साल हुआ था सर।
अच्छा।
मेरी गाड़ी पे टायरों पे सुए मारे गए थे।
अच्छा,
हाँ, और पत्थर मारा गया था मेरी गाड़ी पे।
तो ये ट्रेडर तो इंडिया के ही होंगे?
अब सर <laughs> और क्या चीनी थोड़ी ना आके मारेगा, चाइना से पत्थर थोड़ी ना आएगा।
हाँ। हाँ।
होगा तो हमारा कोई यही का ही भाई बंधु।
अच्छा, यहीं के भाई बंधु थे क्या? आज़ादपुर मंडी के ही थे या
कुछ नहीं पता सर मेरे को।
ये नहीं आइडिया है।
मेरे जा लोगों ने बोला भी था कि जी कुछ कंप्लेंट करो, एफआईआर करो।
हम्म
मैं कहा कुछ लगी है क्या लिखोगे कि आप कि किसी ने सुआ मार दिया या किसी ने पत्थर मार दिया, बस उससे होगा क्या?
हम्म हम्म हम्म
या कोई आइडेंटिफाई हो कि फलाने इम्पोर्टर ने ये गेम खेली तो हम लिख देंगे, लिख के देने में क्या दिक्कत है, हमारे को डर क्या।
हम्म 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 हम्म,
लेकिन एक बार हमला हो चुका सर।
अच्छा, ओके।
हाँ
तो अभी किसानों के लिए आपकी क्या राय है, क्या करना चाहिए लहसुन के किसानों को?
सर, आराम आराम से, आराम आराम से माल बेचे, कोई जल्दबाजी नहीं है
हाँ, अभी के भावों पे निकालना चाहिए कि नहीं निकालना चाहिए या रोकना चाहिए?
सर। मैं तो बिकवा रहा हूँ माल, मैंने रोकने को कभी नहीं कहा, मैंने हमेशा ये कहा है।
हम्म। तो अगर वो बिको बिकवा रहे हैं और हर हफ्ते अगर वो पाँच परसेंट दस परसेंट निकाल देंगे तो महीने में ख़त्म हो जाएगा उनके पास।
नहीं नहीं सर, तरीका है, सौ कट्टा के किसी पे है वो दस दस कट्टा महीने में बेचे ना, आराम से चलो,
हम्म। अच्छा। हम्म।
क्या दिक्कत है।
हम्म।
जब लगेगा कि हाँ अब प्रेशर आने वाला है, तब जो बचा होगा कह देंगे एक दो दिन में भेज दो।
हम्म। हम्म।
सर एक आदमी के पास पच्चीस हजार कट्टा पड़ा होना और हजार आदमी के पास पच्चीस पच्चीस कट्टे करके पच्चीस हजार कट्टा होना बहुत बड़ा बात, बहुत बड़ी डिफरेंस है।
नीचे आप क्या लेवल? हम्म। हम्म। बिल्कुल।
एक आदमी ने पच्चीस हजार कट्टा बेचना हो तो उसको कई मंडियां देखनी पड़ेंगी, और हजार आदमी के पास पच्चीस पच्चीस कट्टा हो तो क्वांटिटी तो बराबर हो गई पच्चीस हजार, तो उनको कोई जरूरत नहीं, वो पाँच पाँच दो दो कट्टा करके निकालेंगे तो पता नहीं चलेगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो वो फैला दिया
नीचे बॉटम क्या मानते हो आप इसका?
लहसुन का।
हम्म।
सर देखो, सब्जी का कोई बॉटम और कोई अप नहीं होता।
फिर भी अगर मान लो कि बाजार गिरना शुरू होता है तो नीचे कहाँ आकर के ठहर सकता है?
सर आज से दो साल पहले, तीन तीन साल पहले वो बॉटम था जब पाँच रुपये पे किसान बिक नहीं रहा था माल और वो जला रहा था नीमच मंडी में और दरिया में फेंक रहा था।
बिल्कुल बिल्कुल। हम्म।
वो टाइम भी तो सबने देखा है कि दो रुपये किलो, तीन रुपये किलो में वो कह रहे हमने बेचना क्या, इससे होना क्या, जला दो।
बिल्कुल।
और लोग कस्में उठा रहे थे किसान कि जी हम ज़िंदगी में लहसुन को हाथ नहीं लगाएंगे।
हम्म। हम्म।
तो वो टाइम भी देखा है। और ये तो ये है तीन साल पुरानी, मैं तो पैंतीस साल में कम से कम आठ नौ बार ये माहौल देख चुका हूँ।
हम्म। हम्म।
तो अभी तो दुख होता है कि ऐसे टाइम में अगर हमारे पास पैक हाउस हो, हमारे पास कुछ एक सिस्टम बनाओ,
हम्म। इंफ्रास्ट्रक्चर अवेलेबल हो। हम्म।
तो उस टाइम हम एक्सपोर्ट नहीं कर सकते क्या?
हम्म।
माल तो तब भी वो लहसुन ही है ना।
हम्म।
रेट डाउन होने पे ये तो है नहीं कि लहसुन कोई वो कोई और दूसरी सब्जी में तब्दील हो जाएगा, रहेगा तो लहसुन।
हम्म। हम्म।
उस टाइम अगर हमारे पास इंफ्रास्ट्रक्चर हो तो हम उसको कम से कम बाहर एक्सपोर्ट तो कर सकते हैं।
हम्म।
बट वो है कि अब देखो हमारे जो सरकार है इसमें बहुत काबिल लोग अब आए हैं, हो सकता है इस बात पे भी विचार करें, क्योंकि आपका आपके चैनल पे आने का मकसद ही ये है कि आपका चैनल आगे तक चलता है, दुनिया देखती है।
हम्म। हम्म। जी। हाँ बिल्कुल निश्चित तौर के ऊपर पे अ, अगर इसको एडमिनिस्ट्रेटिव स्टाफ देख रहा होगा या अ, सरकारी जो तंत्र विभाग है वो देख रहा होगा तो
सर इस पर मेरी तरफ से रिक्वेस्ट है, आप इस पर फोकस करें।
जी।
मेरे को जब जब आप लोग बोलोगे, जब बोलोगे मैं हाजिर हो जाऊंगा।
हम्म। हम्म।
सब आप लोग बड़े बड़े खिलाड़ी बैठे हैं।
तो आप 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 एफपीसी बनाओ ना, फार्मर प्रोड्यूस कंपनी डेवलप करो ना, वहाँ पर आप गार्लिक की पेस्ट बनानी, गार्लिक से जुड़ी हुई जो शेल्फ लाइफ को आप इंक्रीज कर सकते हो।
सर देखो, मैं आपको एक बात बताऊं, कई चीज़ें हैं। सर मैं आपको एक बात बताऊं, जिस दिन मैंने एक कंपनी या कुछ ऐसा माहौल बनाया, उस दिन ना मैं ईमानदारी से रिपोर्ट देनी बंद कर दूँगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
उस दिन मेरे मन में लालच आ जाएगा।
नहीं, एफपीसी तो किसानों के साथ मिलकर के ही आप बनाएंगे ना।
सर बनाए थे, ऐसा होता है, ऐसे कई प्रोडक्ट चल रहे हैं, ऑलरेडी चल रहे हैं, लेकिन उसमें फिर कई जिम्मेवारियाँ आ जाती हैं कि जी इसको चलाना है तो इसके लिए इतना पैसा चाहिए, तो पैसा कहाँ से आएगा, तो सब कई चीज़ें होती हैं सर।
हम्म। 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 हम्म।
फिर वो जो एक्चुअल जो ईमानदारी वाला वो है ना, वो वो कम होता जाता है। मैंने कई जगह देखा है।
हम्म। हम्म, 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 हम्म।
तो सर कोई कंपनी बिल्कुल भटकेगा, हंड्रेड वन परसेंट भटकेगा, क्योंकि जब वॉल्यूम बहुत बड़ा दिखता है ना तो आदमी कहता है यार अगर दो रुपये किलो भी हो जाए तो मेरा हो गया।
आदमी भटक जाता है। हम्म। हम्म, हम्म, हम्म। हम्म। तो उस पर कंट्रोल। हम्म, हम्म।
तो अपने को उस लाइन जाना ही नहीं।
हम्म।
जो लाइन पे चल रहे हैं ईमानदारी से गाइड कर रहे हैं, किसान फॉलो कर रहा है, उनकी दुआएं लग रही हैं, तो बहुत है।
हम्म।
बस इसमें यह है कि अगर सरकार और साथ दे दे हमारा, मेरे को आप जहाँ बोलेंगे मैं वहाँ हाजिर हो जाऊँगा किसानों के लिए, मेरे को कोई दिक्कत नहीं है।
हम्म। हम्म।
बहुत बड़े बड़े ज्ञानी लोग ऑफिसर्स हैं, अपनी पूरी पढ़ाई लिखाई ज़िंदगी लगा के चल रहे हैं, उनका अपना अलग एक्सपीरियंस है, हमारा एक अलग एक्सपीरियंस है।
हम्म। बिल्कुल बिल्कुल। हम्म। हम्म।
अगर ये दो एक्सपीरियंस जुड़ के
हम्म।
कहीं हम एक स्टैंड बना दें जैसे और देशों में किसानों के लिए बना हुआ है, तो समझे साहब कोई बड़ी बात नहीं है किसी भी कंट्री को पछाड़ना, क्योंकि हमारे पास सबसे बड़ा सबसे बड़ा साथ है किसानों का, जो कि कृषि प्रधान देश है।
हम्म। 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 हम्म।
बहुत बड़ा साथ है हमारे पास।
नहीं, कभी कोई ऐसा भी वाकया हो आपके साथ हुआ है जब कोई किसान ने आकर के आपके पास में कोई दुखड़ा रोया हो कि जी भाई हमारी फसल नहीं बिक रही या पाँच दस रुपए किलो पर लहसुन जा रहा है?
लो। सर तीन साल पहले रोज का काम था, रोज का काम था तीन साल पहले, रोज का।
हम्म। हम्म। हाँ हाँ।
अब किसी के अपनी आदत नहीं है सर, जैसे लोग जाते हैं ना कि कुछ दान धर्म करने में पहले फोटो खिंचवाते हैं कि भाई मैं इसको ये सौ रुपये का सामान दे फोटो खींचो, ऐसा काम नहीं है मेरा कि कोई दुखड़ा रोना आया तो उसकी पहले वीडियो बनवाओ।
हम्म हम्म। हम्म हम्म हम्म। चार केले दे करके और फोटो खिंचवा रहे हैं।
हाँ, कोई अपना दुखड़ा सुनाना है तो पहले उसकी वीडियो बनवाओ, वो आदत नहीं है सर।
हम्म। हम्म हम्म।
लाखों हजारों आदमी सर, मैं कह तो रहा हूँ चलो मेरे साथ कभी,
हम्म। हम्म। बिल्कुल मौका मिलेगा, बिल्कुल आपके साथ चलूँगा और किसानों के बीच में जाने का।
आंसू दिखा दूंगा उनके भी और आपके भी, जब आप उनको देखोगे, उनकी ज़िंदगी देख लोगे, अगर आँख से आंसू ना आए तो बता देना।
हम्म। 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 बिल्कुल नहीं, मैं भी किसान परिवार से ही आता हूँ जी, पीछे हरियाणा, और हरियाणा आपको पता है।
जी जी सर, मैं बताऊं आपको, मैं पिछले साल राजस्थान गया था, अपने किसी काम से गया था।
ठीक है जी। हम्म।
वहाँ पे एक किसान परिवार अपना धूप में वही काम कर रहा था, इतनी गर्मी तो नहीं थी लेकिन 40 डिग्री का टेम्परेचर था, मैं हमारी हाल ख़राब थे उसमें। वहाँ जी ऐसे ही वो कीड़ा है मेरे में देखने का कि क्या, मैं चला गया जी खेत में, रोड से आधा किलोमीटर अंदर था, दूर से दिखा, मैं कहा चलो पास जाके देखो इस धूप में क्या क्या रहे हैं।
हम्म।
तो वहाँ गया तो भाई साहब बहुत दुखी हुआ उस दिन में।
हम्म।
उस उसकी बच्ची होगी छः सात आठ साल की, दस साल की होगी, <clears throat> नंगे पाँव थी भाई साहब, जो फटे पड़ी थी एड़ियाँ फटी पड़ी थी और दरारें दिख रही थी।
हम्म।
तो उसमें भी वो काम कर रहे हैं बिना दुख के,
हम्म हम्म हम्म
खाना पता नहीं खाया नहीं खाया।
हम्म।
तो सर ये चीज़ें महसूस होती हैं जब हम वहाँ जाते हैं।
हम्म, ठीक बात है।
बाकी तो कमरे में बैठ के बोलना कि लहसुन महंगा हो गया, प्याज महंगा हो गया, बहुत आसान है सर।
हम्म। बहुत आसान है। हम्म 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 हम्म। बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, हमें भी ऐसे कई बहुत सारे कमेंट आते हैं।
तो ये चीज़
हम चाहेंगे कि जो भी आपका भी जो पॉइंट ऑफ व्यू हो वो ज़रूर आप शेयर कीजिएगा। आपके मन में भी अगर जिस किसी भी तरीके की कोई जिज्ञासा हो या आपका कोई रुझान हो, रुख हो, तो वो भी आप शेयर कर सकते हैं इस प्लेटफॉर्म के ऊपर पे, ताकि बिल्कुल,
खुल के कमेंट करिएगा जी, जिससे लोगों को भी जागरूकता आए।
हम्म।
और किसान भाइयों को मैं बोल रहा हूँ दबा के कमेंट करो, क्योंकि इनका चैनल नेशनल चैनल है और बड़े-बड़े लोगों तक देखा जाता है, सरकार देखती है, तो हो सकता है आपकी कुछ बातें वहाँ तक पहुँचे।
हम्म। <laughs> बिल्कुल। हम्म। बिल्कुल, हमारी भी यही कोशिश है कि आपकी जो बात है वो सरकार तक पहुंचे, जन तक पहुंचे, जो नुमाइंदे आप लोग चुन करके भेजते हो उन तक भी पहुंचे, आपकी जो बात है वो हमारे माध्यम के थ्रू जाए और वो पूरी भी हो। खुराना जी, आप स्टूडियो में आए और आपने ये तमाम जानकारियाँ शेयर की, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
बहुत बहुत धन्यवाद।
और हमारी कोशिश रहेगी कि हम जल्द ही एक नया पॉडकास्ट की जो लहसुन को लेकर के जो सीरीज़ है वो ज़रूर चालू करें और शुरू करें। और नए नए जो इसके अंदर में बिजनेस के जो विकल्प हैं जो किसान मिलकर के कर सकते हैं, क्लस्टर जोन के अंदर में कर सकते हैं, जैसे नीमच मंडी मंडी एक बड़ा बहुत बड़ा गार्लिक का एक क्लस्टर जोन है, उज्जैन है, कोटा है, ये बहुत बड़े क्लस्टर जोन हैं। यहाँ कुछ इस तरीके की इंडस्ट्री को सरकार के साथ मिलकर के किसान अगर डेवलप करते हैं।
सर कितने पॉइंट्स हैं, कितने पॉइंट्स हैं, कितनी चीज़ें हैं, अगर थोड़ा सा भी सरकार की मदद मिल जाए, मैं कह रहा हूँ तहलका मच जाएगा।
हाँ जी, नहीं बिल्कुल, इसमें इसमें सरकार दे रही है, स्किल डेवलपमेंट के अंडर में दे रही है, एफपीसी के अंडर में दे रही है, एफपीओ के अंडर में दे रही है, तो वो अवेयर होना इसके लिए किसान को बहुत ज़रूरी है।
सर मैं ये वो चीज़ें हैं जो हाँ उन तक पहुँचे, उन तक बात तो पहुँचे, उनको समझाया जाए।
बिल्कुल। नहीं, उन तक उन तक बात पहुंचती है, लेकिन कई बार क्या होता है कि किसान भी उसको सुनना नहीं चाहता कि इससे क्या होगा।
सर आप एक बात बताएं, एक छोटी सी चीज़ बता रहे, इंटरव्यू बहुत बड़ा हो गया, लेकिन एक बात बताओ, हम एक गांव में बैठे हैं, हम कहें भाई हम एक क्या बोले थे आप, F P F P C हम खोल रहे हैं, तो उसमें आधे तो कंफ्यूज हो जाएंगे कि यार ये ये कौन सी नई बीमारी आ गई, समझ रहे?
जी बताएं बताएं, कोई नहीं। हम्म। FPC हम्म। के है क्या, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। हम्म।
सिर्फ इतने नाम से उनको टेंशन आ जाएगी, बाकी का तामझाम तो वो सुनेगा ही नहीं।
हम्म। हम्म।
वो कहेगा यार अपनी तो वही ठीक है, खेती करेंगे वो ठीक।
हम्म।
मेरा मकसद है कि हमने कुछ भी समझाना है एक शुद्ध हिंदी भाषा में, बहुत सरल वे में समझाएंगे ना तो उसको समझ आएगी।
हम्म। बिल्कुल।
हम आज अगर कह देते हैं, जैसे मैंने बोला था garlic oil machine, onion oil machine, अब मैं अपने लेवल पे कुछ नहीं कर पाया, अगर मेरे को सरकार मदद कर देती है, आप समझ रहे हैं कितना बड़ा तहलका हिंदुस्तान में हो जाएगा।
हम्म। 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 तो यही चीज़ मैं आपसे ये कहना चाह रहा हूँ कि यही चीज़ आप फार्मर के साथ में जब मिल कर के एफपीसी को डेवलप करते हैं, क्योंकि किसान आपके फॉलोवर्स हैं और किसानों को साथ लेकर के अगर आप एफपीसी बना लेते हैं तो उसका उसके अंदर में सरकार से आपको ना सिर्फ सब्सिडी मिलती है बल्कि ग्रांट मिलती है, सरकार उसमें पार्टिसिपेट करती है और सरकार आपको आ, वो प्लेटफॉर्म भी मुहैया करवाती है जहां पर आप अपने प्रोडक्ट को जा कर के बेच भी सकते हैं।
जी सर समझो, मैं वही कह रहा हूँ, हमारे को इसमें ना तो किसी चीज़ का ग्रांट चाहिए ना सब्सिडी चाहिए।
हाँ ठीक है।
अपने को देखो, अकेला मैं तो कुछ कह नहीं पाऊंगा।
हम्म।
अब सरकार आती है यहाँ पे, सरकार मदद करने की पूरी कोशिश करेगी, मैं को श्योर हूँ मैं।
हाँ ठीक है।
अब यहाँ पे किसान को क्या चाहिए, सिंपल सरल चीज़ों में मैं बता रहा हूँ कि आज हमारे को गार्लिक oil की मशीनें दे दी जाती हैं कि सरकार कहती है हम प्रोवाइड करवा रहे हैं जी, ये इसकी लागत एक लाख है, हम पचास हज़ार में दे रहे हैं, फिफ्टी परसेंट सब्सिडी दे रहे हैं। तो होगा क्या, कैसे कहना है कि जी इसको उठा के हर गांव में या हर प्रोडक्शन मंडी के पास लगवा दो आप।
हम्म।
जब भी किसान मार्केट में जाता है
वो oil किसमें यूज़ होता है?
सर,
एडिबल oil है क्या है?
वो सर oil दवाइयों में सबसे ज़्यादा यूज़ हो रहा है, मेडिसिन में तहलका मच जाएगा अनियन oil और इसका गार्लिक oil में।
मेडिसिन्स के लिए, ठीक है। हम्म। हम्म हम्म। अच्छा, अनियन का भी oil है।
हाँ जी, तहलके मच जाएंगे, तहलके।
ओके।
कभी ज़िंदगी में दो रुपये किलो प्याज नहीं बिकेगी, कभी ज़िंदगी में दो चार पाँच रुपये किलो लहसुन नहीं बिकेगा।
हम्म हम्म। हम्म।
मेंथॉल oil, जब पुदीना, आप जब जवानी में आपने सुना होगा पुदीना पाँच रुपये में दो किलो तीन किलो लाया करते थे, है याद आप?
हम्म। बिल्कुल बिल्कुल। रामपुर और चंदौसी के अंदर में हर घर के अंदर में मेंथोल के कंटेनर्स आपको मिल जाएंगे। मैंने बिल, बिल्कुल मैंने बहुत इसके ऊपर पे रिपोर्टिंग की है।
अब मिलेंगे ना, आपने किया।
जी जी।
उस टाइम में जवानी में पुदीना पाँच रुपये किलो मिला करता था, आज पुदीना दस रुपये की तीन डंडी मिलती है।
बिल्कुल। हम्म।
क्यों जी, ऐसा क्या हो गया?
हम्म। हम्म हम्म।
जब से वो क्रांति कब आई, जब उन्होंने मेंथॉल oil बनाना चालू किया।
देखिए, हम मैं भी वही कह रहा था आपको, जब आप शेल्फ लाइफ उसकी इंक्रीज़ कर देते हो तो उसका अगर आप नेचुरल जो फॉर्म है उसको आप जब कन्वर्ट करते हो, चाहे आपने पेस्ट में की, चाहे आपने फ्लेक्स में की, तो वो जो इंडस्ट्री का प्रॉफिट मार्जिन है वो उसको अब रॉ मटेरियल की ज़रूरत है, तो रॉ मटेरियल की जब वो डिमांड करता है तो निश्चित तौर के ऊपर पे उसके प्राइसेस ठीक निकलते हैं।
कन्वर्ट, हाँ
ये डिमांड और सप्लाई का एक गेम है। और क्लस्टर जोन की मैंने इसीलिए बात की, जब आप क्लस्टर जोन के बीच में जाकर के उस इंडस्ट्री को लगाते हो तो जो सरकार की अभी नई और जो योजनाएं आई हैं उसके अंतर्गत अगर आप क्लस्टर जोन के बीच के अंदर में और समूह, किसानों के समूह के साथ मिल करके, जिसमें किसान भी आपका पार्टनर होता है, उसके साथ मिल करके जब आप कंपनी को डेवलप करते हो, चाहे आप इंडिविजुअल भी डेवलप कर रहे हो या आप कोई स्टार्टअप कर रहे हो, तो उसके लिए सरकार की बहुत सारी योजनाएं हैं। योजनाओं के ऊपर पे हम निश्चित तौर के ऊपर पे एक पॉडकास्ट जरूर करेंगे और इस चर्चा को और भी आगे बढ़ाएंगे। लेकिन जो बात यहाँ पर समझने वाली है वो ये निकल करके आती है कि अगर जो रॉ मटेरियल का एक्चुअल जो फॉर्म है उसको अगर कन्वर्ट कर दिया जाए और उसकी शेल्फ लाइफ को अगर बढ़ा दिया जाए तो उससे बहुत बड़ा फ़ायदा आप तक ज़रूर पहुंचेगा। और किसानों को भी इसके ऊपर पे थोड़ा सा रिसर्च ज़रूर करनी चाहिए और आसपास जो एडमिनिस्ट्रेटिव स्टाफ और जो कृषि विभाग आपके इर्द गिर्द होंगे तो उनकी आप मदद ले सकते हैं, वो आपको वहाँ पर अपनी इंडस्ट्री को डेवलप करने में आपकी मदद कर सकते हैं।
सर, मैं तो बिल्कुल हाजिर हूँ किसानों की तरफ से। अगर मेरे को कोई भी ऑफ़र आती है ऐसी तो मैं तैयार हूँ। मैं तभी कह रहा हूँ, मेरे को कभी भी बुलाया जाए मैं तैयार हूँ।
बिल्कुल, और जो भी किसान मिलकर के मैं मैं 20 लाख
कम से कम बीस लाख, मैं क्वांटिटी सुन लीजिए, बीस लाख किसान है साथ
जी, ये बहुत बड़ी बात है। और मैं बल्कि इस पॉडकास्ट के माध्यम से आ, सभी किसानों को भी ये कहना चाहूँगा, और आप लोग अपने जो जो भी पॉइंट ऑफ व्यूज़ हैं, जो भी आप लोगों का जो रुझान है और रुख है, वो आप इस वीडियो के कमेंट में ज़रूर डालिएगा कि जो भी खुराना जी के साथ में मिल करके इस इंडस्ट्री को बड़ा करना चाहता है या आगे बढ़ना चाहता है, तो इसमें इस वीडियो के नीचे कमेंट पर अपना नंबर भी ज़रूर छोड़िएगा, और ताकि आपके साथ में संपर्क किया जा सके, आपको मिला भी जाया जा सके। और जो खुराना साहब कह रहे हैं कि फिर दो रुपये और तीन रुपये किलो कभी भी ये नहीं बिकेगा, ना प्याज और ना ही लहसुन।
ना प्याज ना लहसुन।
तो ये एक बड़ी पहल होगी और एक क्रांतिकारी एक पहल साबित हो सकती है। आपका बहुत बहुत शुक्रिया खुराना साहब, आप आए और आपने कीमती समय दिया, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद।
नमस्कार।